Hey guys, what's up? I hope you all are doing good. So this is CA Ashish Jain और आज हम अपना शुरू करने वाले हैं financial management and economics for finance, जो ही जो कि है आपका पेपर एट फॉर CA इंटरमीडिएट। आइए देखते हैं अब क्या है इसमें। तो आपका जो ये सब्जेक्ट है ये आपका दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक पार्ट है आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट और एक पार्ट होगा आपका economics for finance. Paper point of view से अगर बात करें, जो आपका ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाला पार्ट है ये आपका 60 मार्क्स का होने वाला है और जो आपका ये इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस वाला पार्ट है ये आपका 40 मार्क्स का होगा। ठीक है, अच्छा मैं यहां पे स्पेसिफाई भी कर देता हूं, ये है आपका आज का लेक्चर नंबर वन, सो that एक प्रॉपर रिकॉर्ड रहेगा कि किस लेक्चर में कितना काम हुआ है। सो फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाला पार्ट आपका 60 मार्क्स का और जो इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस वाला पार्ट है वो आपका 40 मार्क्स का रहेगा। जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाला आपका ये पार्ट है ये मोर और लेस आपका प्रैक्टिकल पार्ट होने वाला है। मतलब सर यहां से ज्यादातर पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस बनते हैं, इसीलिए जो आपका मेन हैवी पार्ट है वो फाइनेंशियल मैनेजमेंट ही होने वाला है। और जो आपका इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस वाला पार्ट है ये आपका वैसे पढ़ने वाइज देखा जाए तो ये आपका थ्योरी होगा, लेकिन इसको हम बिल्कुल ही प्रैक्टिकल की तरह पढ़ेंगे। सर प्रैक्टिकल की तरह पढ़ने का मतलब इसके सवाल सॉल्व करवाओगे? नहीं, मेरे कहने का मतलब है थ्योरेटिकल जो लिखा हुआ है वो प्रैक्टिकल लाइफ में कहां पे कैसे फिट होता है, होता भी है या नहीं है, बिल्कुल उस तरीके से प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ सीखेंगे सो that रटने की जरूरत ना पड़े। एक चीज का ध्यान रखिएगा, मैं हमेशा बोलता हूं, आज पहली क्लास है इस सब्जेक्ट की तो मैं आज भी बोलूंगा, रटना नहीं है, हमने चीजें सीखनी है। और खासकर जब हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट जैसे सब्जेक्ट की बात करें, मतलब ये तो डूब मरने वाली बात होगी कि पैसों की बात हो और उसके कॉन्सेप्ट को हम रटें। भाई पैसों की बात तो यूं समझ में आनी चाहिए। कहने का मतलब कॉन्सेप्चुअली सीखना है, प्रैक्टिकल चीजें सीखनी है रादर देन रट्टा मारना। ठीक है, वो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको हेल्प करेगी और वैसे भी आपकी लाइफ में आपको चीजें हेल्प करेंगी। एनीवे, अच्छा पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं, जो आपका ये इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस वाला पार्ट होता है, इसमें आप ये मान के चलिए ये आपका 40 नंबर का पार्ट है और पेपर में 20 से 30 नंबर की थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आते हैं यहां पे और बाकी दस एक मार्क्स के आप यहां पे, दस पंद्रह मार्क्स के आप यहां पे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और जो ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाला पार्ट है, यहां पे मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके प्रैक्टिकल बनते हैं। मतलब सर जैसे 60 मार्क्स का ये पार्ट है तो आप 50 से 55 मार्क्स के प्रैक्टिकल क्वेश्चंस एक्सपेक्ट करके चलिए, और बाकी 5 से 10 नंबर का एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट में एक्सपेक्ट करके चलिए। तो ये आपका ओवरऑल पेपर होने वाला है। अगर मैं इसके टोटल की बात करूं, ये आपका 100 मार्क्स का पेपर हो गया। ओवरऑल में 20 से 30 नंबर की थ्योरेटिकल चीजें इकोनॉमिक्स की और 5 से 10 नंबर की थ्योरेटिकल चीजें फाइनेंशियल मैनेजमेंट की। ओवरऑल पेपर की अगर मैं बात करूं तो आपका ओवरऑल पेपर में 30 नंबर तक की थ्योरी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस पेपर में, 20 से 30 मार्क्स की, और बाकी 70 से 80 मार्क्स का आप 20 से 30 की थ्योरी और 70 से 80 की प्रैक्टिकल पार्ट ओवरऑल कंबाइंड आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। ठीक है जी। अच्छा सर, जो ये इकोनॉमिक्स वाला पार्ट है, वैसे अगर मैं बात करूं जो आपका हैवी पार्ट होगा इस सब्जेक्ट में वो आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाला होना होना होगा, और जो आपका इकोनॉमिक्स वाला फाइनेंस वाला पार्ट है ये बहुत स्कोरिंग पार्ट होने वाला है आपका, क्योंकि इस बात का आप अंदाजा इस बात से लगा लीजिए, फाइनेंशियल वाले मैनेजमेंट वाले पार्ट में फिर भी आपके 11-12 चैप्टर्स हैं, इकोनॉमिक्स वाले पार्ट में सर आपके हैं ही 4 चैप्टर्स हैं सर। हाँ, 4 चैप्टर्स, हर चैप्टर 10-10 नंबर का, 40 नंबर का वर्डअप, खत्म बात। और ये सारे चैप्टर्स जो यहां पर आपकी इकोनॉमिक्स कवर्ड अप होगी वो सारी आपकी मैक्रो इकोनॉमिक्स कवर्ड अप होगी। सर वही सेम जो हमने ट्वेल्थ में पढ़ी है? नहीं, ऑब्वियसली बिल्कुल सेम आपकी ट्वेल्थ की मैक्रो सी इंटरमीडिएट है यार, इतनी बेइज्जती मत मारो इसकी, बिल्कुल सेम नहीं होने वाली है। कुछ कुछ चीजें सेम होने वाली हैं, कुछ कुछ चीजें एक लेवल तक के कॉन्सेप्ट आपने पहले पढ़ रखे होंगे, उसके आगे के लेवल की बातें होंगी, या कुछ जगहों पर प्रैक्टिकल बातें होंगी, या कुछ जगहों पर जहां पे सेम बातें होंगी। ट्वेल्थ में आपने उन बातों की एबीसीडी पढ़ी है, यहां पे प्रैक्टिकल सिचुएशंस में स्टॉक मार्केट में उसको लिंक करना सीखना है। ठीक है जी, तो यहां पे इस तरीके की ये चीजें होंगी। अच्छा, जहां तक प्रिपरेशन की बात है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट की आपको बेटा जी सेपरेट बुक मिलेगी, और इकोनॉमिक्स के लिए बेटा जी आपको एक सेपरेट बुक मिलेगी, कलर्ड बुक है ये दोनों। ठीक है जी, एनीवे तो इन दोनों की आपको सेपरेट सेपरेट बुक मिलेगी। जो आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट की बुक मिलेगी, इसी में आपके सारे क्वेश्चंस होंगे, क्लास के क्वेश्चंस, और इसी में आपके होमवर्क क्वेश्चंस होंगे। बेसिकली उनको मैं एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चंस के नाम से मैंने इसमें डाला हुआ है, एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चंस या मिसलेनियस क्वेश्चंस के नाम से, कुछ भी आप मान लो, उस नाम से इसमें ये क्वेश्चंस, होमवर्क क्वेश्चंस डले हुए हैं। ठीक है जी। और जैसे कॉस्टिंग के बुक में थे वैसे ही सॉल्व हैं, सॉल्यूशंस वगैरह के साथ हैं ये, तो आपको इसमें कोई इशू आएगा नहीं। अब बिना इन चीजों में टाइम लगाए या और बातों में टाइम वेस्ट किए सीधा अपने कॉन्सेप्ट पर चलते हैं। आइए, तो एक बार ही अपना सिलेबस स्टार्ट करने से पहले, सीधा चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट्स पे चलने से पहले एक बार फटाफट से एक फाउंडेशन तैयार करते हैं कि सर फाइनेंशियल मैनेजमेंट एक्चुअली में है क्या, इस सब्जेक्ट में हमने किस चीज के रिलेटेड बात क्या करनी है, एक बारी वो समझते हैं ओवरऑल। ठीक है जी। अच्छा, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का ओवरऑल एक बारी आपको क्रक्स बताने के लिए कि इसमें होता क्या है, नॉट इसके लिए एक कहानी सुनते हैं, एक बड़ी सिंपल सी छोटी सी कहानी। मान लो एक ए है, ए कौन है सर? एक बच्चा है मान लो। इस बच्चे का जो फैमिली बैकग्राउंड है, इसके फादर वगैरह की जो जॉब है, these guys belong to a very educated family मान लेते हैं ऐसा, बट फाइनेंशियली बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, नॉर्मली मिडिल क्लास टाइप की मान लेते हैं एक फैमिली है। मिस्टर ए अभी तो बच्चा है खैर, ये जिस स्कूल में जाता है उस स्कूल में जो बाकी स्टूडेंट्स हैं, मान लो वो बहुत रिच स्टूडेंट्स हैं, बहुत रिच फैमिली से बिलोंग करते हैं, और हमारा जो ए है ये एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता है। इस वजह से ए को बाकी बच्चों के साथ घुलने मिलने में, मिक्सअप होने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, और जो बाकी बच्चे भी होते हैं वो भी ए के साथ ज्यादा घुलते मिलते नहीं है फॉर द सेम रीजन. अब ए बड़ा दुखी हो जाता है, ए अपने घर जाता है, फादर के पास जाता है अपने, और कहता है, hey dad, can I ask you a simple question? इसके फादर कहते हैं, हाँ बेटा पूछो, क्वेश्चन पूछो, क्या पूछना है? तो ए कहता है, मेरे को बस सिंपल शब्दों में यह बताओ अमीर कैसे बना जाए, how to be a rich person in life, a simple question. तो क्योंकि उसके फादर खुद ही इतने ज्यादा रिच नहीं होते हैं ए के फादर, बट स्टिल बच्चे को तो कुछ ना कुछ जवाब देना है, तो ए के फादर बच्चे को जवाब देते हैं, ए को जवाब देते हैं, भाई तुम सिंपल सी बात है, यू स्टडी हार्ड, अच्छी एडुकेशन लो, अच्छे से पढ़ाई करो और एक अच्छी सी नौकरी लो जिससे तुम अच्छे खासे पैसे कमा पाओ, शायद तुम अमीर बन जाओगे, शायद तुम्हारी लाइफ सही तरीके से आगे ट्रैक पर चल पाएगी। अब जो ए के फादर होते हैं, डैड होते हैं, हमारी इस कहानी में हम इनको बोलेंगे पुअर डैड। ठीक है जी, क्यों वो अभी आपको समझ आएगा। एक्चुअली में जो इसके डैड हैं, इसके फादर हैं, वो बहुत पढ़े लिखे हैं मान लेते हैं, एडुकेटेड हैं, बहुत अच्छी जॉब है, वेल पेइंग जॉब है, स्टिल ये लोग मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं। ऐसा क्यों, वो अभी आपको थोड़ी देर में समझ आएगा। अच्छा, उसके बाद ए का स्कूल में एक दोस्त बनता है बी। बी के जो फादर होते हैं He is filthy rich. B के फादर बहुत रिच होते हैं, हमारी स्टोरी में हम इनको बोलेंगे रिच डैड। अब बी के जो फादर होते हैं ये इन दोनों को कहते हैं मैं सिखाऊंगा तुमको कि किस तरीके से अमीर बना जाए। अब ये फादर जो हैं, बी के जो फादर हैं, जिनको हम रिच डैड बोलेंगे, तो रिच डैड कहते हैं इन दोनों को कि मैं बस तुमको एक चीज सिखाऊंगा, वो डिफरेंशिएट कर देती है पुअर और middle class and rich class में। ऐसी क्या चीज है वो? तो ए और बी पूछते हैं भाई ऐसी कौन सी चीज है जो दोनों को सेपरेट कर देती है? तो रिच डैड कहते हैं जो रिच होते हैं ना, दे एक्वायर एसेट, और जो पुअर और मिडिल क्लास के लोग होते हैं they acquire liabilities, thinking they are assets. तो बस इतनी छोटी सी बात उन्होंने बोली कि भैया जो अमीर लोग होते हैं ना वो हमेशा एसेट्स एक्वायर करते हैं, और जो लोग पुअर और मिडिल क्लास कैटेगरी में जाते हैं वो लोग हमेशा लायबिलिटीज एक्वायर कर लेते हैं, जबकि उनको लगता है कि उन्होंने एसेट ही एक्वायर किया है, जबकि वो एक्चुअली में लायबिलिटी होता है। सर ये कैसी सी बात है, मतलब सिर्फ इतनी सी बात से आप डिफरेंशिएट कर दोगे पुअर, मिडिल क्लास और रिच क्लास को? देखिए पहली बात तो सर ये बताओ ये क्या है कि आप क्या बोल रहे हो कि उनको लगता है ये एसेट है लेकिन एक्चुअली में वो लायबिलिटीज होती है। मैं छोटे छोटे दो तीन एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए आपके कॉन्टैक्ट में भी बल्कि आपने इस तरीके के लोगों को देखा होगा, किसी इंसान की सैलरी है तीस हजार रुपए पर मंथ, लेकिन उसकी जेब में फोन होता है आईफोन। सर तीस हजार की सैलरी में आईफोन आप कैसे ले आते हैं? ईएमआई पे लेके आएंगे। अब आप जब आईफोन लेके आए, आपको लगा आपने इतना महंगा सेल खरीद लिया, आपने एक एसेट एक्वायर कर लिया, लेकिन एक्चुअली में आपने एसेट एक्वायर नहीं किया है। तीस हजार रुपए की सैलरी में जिसमें आपको अपना घर भी चलाना है, आईफोन तो नहीं आ सकता, आपने ईएमआई पर खरीदा होगा, तो आपने डेट लिया। जितने का आईफोन था उतने का तो डेट लिया ही लिया, उसके ओवर एंड अबव इंटरेस्ट भी लगेगा उस पर, जो कि एवर ग्रोइंग है। सो बेसिकली आपको लग रहा था आपने मोबाइल नाम का एसेट खरीद लिया, जबकि आपने एक लायबिलिटी खरीदी है। और जिसको आप एसेट कह रहे थे उस फोन को, सर उसकी वैल्यू जैसे ही शॉप के बाहर आप निकलोगे उसी टाइम फॉल कर जाएगी।
मतलब जिसको आप एसेट कह रहे हो वो तो डेली बेसिस पर अब डिप्रिशिएट होना शुरू हो जाएगा और उस एसेट को खरीदने के लिए आपने लायबिलिटी एक्वायर कर ली है। इसी तरीके से एक और एग्जांपल, किसी इंसान की कैपेबिलिटी है 10 लाख की गाड़ी खरीदने की, लेकिन सोसाइटी के प्रेशर में वो इंसान 50 लाख की गाड़ी खरीद लाता है। उसको लगता है देखो भाई मैंने 50 लाख की गाड़ी खरीद ली, मेरे पास इतना बड़ा एसेट आ गया। सर 10 लाख की गाड़ी खरीदने की कैपेबिलिटी थी, 50 लाख की गाड़ी ये बंदा खरीद के लाया है, इसके लिए इसने लोन लिया होगा। लग रहा था गाड़ी नाम का एसेट खरीद के लाया हूं, एक्चुअली में तो सर आप अपने सिर पे एक बहुत बड़ी लायबिलिटी उठा लाए हो, और जिसको आप एसेट कह रहे हो कार को, वो तो अगले दिन से डिप्रिशिएट होनी शुरू हो जाएगी। अगले दिन से छोड़ो, जैसे ही शोरूम से बाहर निकलेगी डिप्रिशिएट होनी शुरू हो जाएगी। I hope आपको समझ आ रहा है। सो बेसिकली इस तरीके से आपको लगता है कि आपने एसेट एक्वायर किया है, लेकिन आपने एक्चुअली में लायबिलिटी एक्वायर करी होती है। सो बेसिकली अब मैं आपके सामने इसी स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं। सर एसेट होता क्या है, सर लायबिलिटी होता क्या है? क्या बात कर रहे हो सर, हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं, आप हमें अकाउंट्स की बातें कर रहे हो, और ये बात तो हमने 11th में सीखी थी, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे को यहां पर इसकी कोई टेक्निकल डेफिनेशन नहीं चाहिए। एसेट की टेक्निकल डेफिनेशन की मैं बात करूं तो उसमें तो आप इस तरीके की चीजें पढ़ते हो, भाई पास्ट इवेंट्स की वजह से कोई ऐसी चीज क्रिएट हुई है जो कि फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट्स देगी। As simple as that. Asset एक ऐसी चीज है जो कि आपकी जेब में पैसा लाएगी, puts money in your pocket, as simple as that. और सर लायबिलिटी टेक्निकल डेफिनेशन तो इस तरीके की बातें कहती है भैया present obligation due to past events जो कि सर्टन है, किसी फ्यूचर इवेंट पर आधारित नहीं है, वगैरह वगैरह। सिंपल शब्दों में इसको अगर मैं रखूं तो सर लायबिलिटी का मतलब क्या है? Which takes money out of your pocket, as simple as that. अब मैं आपके सामने इसी कहानी को आगे बढ़ाते हुए जो हमारी कहानी के रिच डैड हैं और जो हमारी हमारी कहानी के पुअर डैड हैं, उन दोनों का एक बारी कैश फ्लो मैं आपके सामने रखूंगा। सर कैसे? सुनिए, पूरा जो वो आप अकाउंट्स में कैश फ्लो स्टेटमेंट करते हो वो नहीं, फाइनेंशियल मैनेजमेंट की तरफ आपको लेके जाने के लिए इन शॉर्ट कैश फ्लो किस तरीके का दिखेगा वो बात कर रहा हूं। तो पहले हम बात करते हैं पुअर डैड, बेसिकली जो हमारे मिडिल क्लास से बिलोंग कर रहे थे। अब सर जो ये पुअर डैड हैं, इनकी जो हम बात कर रहे थे, इनके पास भी मैंने आपको बताया था, मान के चल रहे हैं जॉब तो अच्छी खासी है, अच्छा, जॉब अच्छी है, अच्छी पेइंग जॉब है, तो इनकम भी ठीक ठाक आ रही है उस जॉब से। लेकिन जितनी भी यहां पर ये इनकम आ रही है, एक लाख, डेढ़ लाख, व्हाटएवर पर मंथ के हिसाब से, इनके खर्चे बहुत हैं, एक्सपेंसेस बहुत सारे हैं। सर एक्सपेंसेस जैसे कि फूड पे खर्चा, क्लोथ्स पे खर्चा, कुछ ज्यादा ही खर्चा, एक्सपेंसिव पार्टीज वगैरह का खर्चा, ट्रांसपोर्टेशंस का, कार का, होम का, ये सारे खर्चे। इन सारे खर्चों को पूरा करते करते जितनी ये इनकी इनकम है वो यहीं पे खत्म हो जाती है। और इन्हीं एक्सपेंसेस की वजह से इन्होंने अपने पास लायबिलिटीज क्रिएट कर ली हैं। सर लायबिलिटीज कैसे? ये जो कार ली, इस कार के ऊपर लोन लिया होगा, क्रेडिट कार्ड्स, होम लोन वगैरह वगैरह। इस तरीके से मोर्टगेज लेना, कार लोन लेना, क्रेडिट कार्ड्स लेना वगैरह वगैरह, या फिर टैक्सेस, इनसे इनका पैसा बाहर चला गया और ये इनकी लायबिलिटीज बन गई। और खर्चे इतने थे कि ये कहीं पे इन्वेस्टमेंट कर ही नहीं पाए, इन्होंने एसेट क्रिएट ही नहीं किया। तो क्रक्स क्या निकला? अच्छी पेइंग जॉब थी, मंथली अच्छी सैलरी आ रही थी, लेकिन जितनी इनकम थी, लाख रुपए की इनकम थी तो खर्चे इतने सारे, इनकम बढ़ी पांच लाख रुपए की पर मंथ की इनकम होगी तो खर्चे अकॉर्डिंगली और बढ़ा लिए। पहले एक गाड़ी थी दस लाख रुपए की, पैकेज बढ़ा तो दस लाख की गाड़ी की बजाय अब तीस लाख की गाड़ी रखनी है, अब और महंगे घर में जाना है, और महंगे महंगे कपड़े पहनने हैं वगैरह वगैरह वगैरह। जैसे जैसे इनकम बढ़ती गई खर्चे बढ़ाते गए और उससे लायबिलिटीज क्रिएट करते गए, एसेट क्रिएट किया ही नहीं। सर इस तरीके का एक कैश फ्लो कि कहां से पैसा आ रहा है, कहां को पैसा जा रहा है, यह दिखेगा एक पुअर डैड का, जबकि इनके पास भी अच्छी पेइंग जॉब थी। अब बात करते हैं जो हमारी कहानी के रिच डैड हैं, उनका कैश फ्लो सर कैसा दिखेगा। सर जो हमारे रिच डैड हैं उनके पास भी वैसी ही जॉब है जैसी पुअर डैड के पास थी, उनके पास भी इस जॉब से वैसी ही इनकम आ रही है जैसी हमारे पुअर डैड से आ रही थी, लेकिन इनके पास जो ये इनकम आती है, पहले इस इनकम को खर्च करने से पहले ये इस इनकम को कुछ एसेट्स में इन्वेस्ट कर देते हैं।
ये जो एसेट्स हैं ये ऐसे एसेट्स हैं, एक एक करके बात करूंगा मैं इनकी। पहले मैंने क्या बोला, जितनी भी इनकम आती है पहले इस इनकम को खर्च करने से भी पहले इसमें से कुछ हिस्सा निकालकर कुछ एसेट्स में इन्वेस्ट कर देते हैं। मतलब इस इनकम में से पहले ये सेविंग करते हैं। और ये कैसे एसेट्स हैं? ये ऐसे वाले एसेट्स हैं which will generate passive income. Sir passive income का मतलब क्या है? मैं काम कर रहा हूं तो मेरे को सैलरी मिल रही है, एक्टिव इनकम। मेरे को काम करने की जरूरत ही नहीं, मैंने एक जगह पर पैसा इन्वेस्ट करके रख दिया, अब मैं आराम से सो रहा हूं, फिर भी इनकम जनरेट हो रही है। मतलब एक्टिव इनकम का मतलब जिसमें आपकी एक्टिव इन्वॉल्वमेंट की जरूरत है तभी आप पैसा कमा पाएंगे। पैसिव इनकम का मतलब आप इन्वॉल्व हो या ना हो तब भी आप पैसा कमा रहे हैं। सिंपल एग्जांपल, बिल्कुल ही सिंपल एग्जांपल अगर इसका मैं आपको दूं पैसिव इनकम का, रेंटल इनकम। आपने एक प्रॉपर्टी में पैसा लगाया, उस प्रॉपर्टी को किराए पे चढ़ा दिया, अब आप काम करो ना करो, हर महीने के एंड में आपके पास रेंट आएगा ही आएगा। मैं बोलना यहां पे क्या चाह रहा हूं, इस जॉब से जो इनकम आ रही थी, इस इनकम में से पहले सेव किया और उस सेविंग को एक ऐसे एसेट में इन्वेस्ट किया जो पैसिव इनकम जनरेट करेगा, अल्टीमेटली जो जॉब से इनकम आ रही थी इसको डबल कर देगा। समझ आ गया? डबल कर देगा या बढ़ा देगा। बाकी जो पैसा यहां से बचा उस पैसे को ये अपने एक्सपेंसेस के लिए खर्च करेंगे। समझ आया? मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूं, एक बेसिक सा फर्क यहां पे बताना चाह रहा हूं। कहा जाता है दो तरीके के इंसान होते हैं। एक होते हैं जो पैसा कमाते हैं, उसमें से पहले खर्च करते हैं, फिर कहते हैं अगर कुछ बच गया तो इन्वेस्ट कर दूंगा। ये थे हमारे पुअर डैड, जिन्होंने इनकम कमाई और अपने लार्जर देन लाइफ के शौक को पूरा करने के लिए खर्च कर दी, एंड में सेव करने के लिए कुछ बचा ही नहीं। और हमारे जो रिच डैड हैं वो दूसरे तरीके के लोग हैं जो क्या करते हैं, पहले थोड़ा कमाए या ज्यादा कमाए, लेकिन पहले उसमें से जो सेव करना है उसका हिस्सा निकालते हैं, बाकी जो बचा उससे अपने खर्चे करते हैं। समझ आया? इससे क्या होता है, उनकी इनकम साल दर साल, साल दर साल बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। एक तरह से इन्होंने ओरिजिनल सोर्स, जो एडुकेशन इन्होंने एक्वायर करी थी, उससे तो इनके पास एक सोर्स आया था इनकम का, लेकिन उन्होंने उस एक सोर्स की इनकम को एक ऐसे एसेट में इन्वेस्ट किया जिससे इनके पास एक और इनकम का सोर्स जनरेट हो गया, इनकम सोर्स। समझ आया? अब ये किस तरीके के सर एसेट्स हो सकते हैं? ये सर स्टॉक्स हो सकते हैं किसी कंपनी के शेयर्स, ये सर म्यूचुअल फंड्स हो सकते हैं, ये गोल्ड हो सकता है, ये सिल्वर हो सकता है, ये एफडी हो सकता है। ये इनकम जनरेटिंग रियल एस्टेट हो सकता है, ये कुछ भी हो सकता है। अब स्टॉक्स में पैसा लगाओगे, डिविडेंड पाओगे हर साल, या फिर आज सौ रुपए का शेयर खरीदा, एक साल बाद ये सौ रुपए का शेयर दो सौ रुपए का हो गया, दो सौ रुपए का बेचकर सौ रुपए का कैपिटल गेन कमा लिया, अल्टीमेटली पैसा आप कमा रहे हो। म्यूचुअल फंड में पैसा लगा दिया, इसी तरीके से गोल्ड में पैसा लगा दिया। अब इन जगहों पर भी जब इन्वेस्टमेंट करते हैं तो अलग-अलग चीजों का ध्यान रखना पड़ता है। धीरे-धीरे करके मैं इन बातों पर भी आऊंगा। तो सर इतनी बात से एक क्रक्स निकलता है, जो पुअर डैड थे इस कहानी में, उनके पास भी अच्छी जॉब थी, अच्छी इनकम वो कमा रहे थे, लेकिन उन्होंने जितनी इनकम कमा रहे थे उतने ही वो खर्चे कर रहे थे, जिस वजह से उनके पास जितना कैश इनफ्लो आता था वो सारा का सारा बर्न आउट हो जाता था because of his high expenses. और इसकी वजह से उनके पास कुछ एक्स्ट्रा कैश बच ही नहीं रहा था जिसको वो कहीं पे इन्वेस्ट करके कोई एसेट क्रिएट कर लें। At the end of the day इनकी जो इनकम थी वो सारी की सारी इनकम खत्म हो जा रही थी एक्सपेंसेस को कवर अप करने के लिए। इस वजह से ये कुछ एसेट तो क्रिएट कर नहीं पाए, लेकिन इन खर्चों में कुछ ऐसा खर्चा कर आए जिससे इनकी लायबिलिटी जरूर क्रिएट हो गई। तो क्रक्स क्या निकला, इन्होंने लायबिलिटी ज्यादा क्रिएट कर ली थी, एसेट्स उतने बनाए ही नहीं थे। I hope आपको समझ आया। मैंने बिल्कुल स्टार्टिंग में यही बात बोली थी, जो पुअर डैड हैं, पुअर क्लास या मिडिल क्लास और रिच क्लास में यही डिफरेंस है। रिच क्लास और पुअर क्लास, अगर पुअर क्लास की बात करें, मिडिल क्लास की बात करें, उनको लगता है उन्होंने एसेट खरीदा है जबकि उन्होंने लायबिलिटी खरीदी होती है। I hope आपको इस एग्जांपल से वो क्लियर हुआ। यहीं पे अगर हम अपनी कहानी के रिच डैड की बात करें तो क्रक्स क्या निकला, इनकी जितनी इनकम थी, पहली बात उतने इन्होंने खर्चे किए नहीं, तो इनकी इनकम ज्यादा थी, खर्चे कम थे। क्यों खर्चे कम थे? क्योंकि पहले इन्होंने इनकम में से सेव करके अपना एसेट बनाया था। स्टॉक्स में, गोल्ड में, एफडीज में, अलग-अलग जगहों पर पैसा इन्वेस्ट किया था, और क्योंकि इनके खर्चे कम थे तो ये लायबिलिटीज भी कम क्रिएट करके आए, एसेट ज्यादा बनाए, लायबिलिटीज कम बनाई। समझ आया आपको ये यहां तक? दोनों के लिए एक एक कोट निकलता है यहां से। अगर पुअर डैड की बात करें तो एक बहुत फेमस कोट है, first save and then spend. पहले जो कमा रहे हैं उसमें से सर सेव करिए, एसेट बनाइए, और फिर जो बचता है उससे अपने खर्चे करिए, और जो भी बची हुई लायबिलिटी बनती है वो बनाइए, मतलब ताकि आपके एसेट ज्यादा रहें। और रिच डैड ने जो किया वहां से एक क्रक्स निकलता है, क्या? Do not work for money, ये मेरा खुद का personally one of the favourite quote है, do not work for money, let the money work for you. समझ आया? अगर किसी को यहां पे थोड़ी सी भी दिक्कत, sir do not work for money, let the money work for you, पैसों के लिए काम मत करिए, पैसों को काम पर लगा दीजिए। सर ये कहना बड़ा आसान है, ऐसे कैसे हो सकता है, पैसे को कोई कैसे काम पे लगा सकता है? सर मैं आपको बड़ी छोटी सी एक रेफरेंस देता हूं। आप सबने आयशर मोटर्स का नाम सुना होगा, बड़ा ही फेमस एग्जाम्पल है। जो बच्चे मुझको पर्सनली जानते हैं उन्होंने बल्कि मुझसे ये शायद पहले भी सुना होगा। सर आयशर मोटर्स का एक समय पर 2000-2001 के नियर अराउंड इसका एक शेयर सर साढ़े सत्रह रुपए का हुआ करता था। आज की डेट में अगर आप इसका शेयर, आइए मैं आपको इसका शेयर का प्राइस एक बार लाइव ही दिखा देता हूं। आयशर मोटर का आज का अगर हम शेयर का प्राइस देखें, यहां पे आपको दिख रहा होगा, ये मैंने मनी कंट्रोल वेबसाइट खोली है, यहां पे मनी कंट्रोल पे आप देख रहे होंगे आयशर मोटर्स लिमिटेड लिखा हुआ है, बीएसई लाइव। अभी आज का इसका शेयर है पंद्रह हजार पिचासी, फिफ्टीन थाउजेंड एट्टी फाइव, और एनएससी में, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में अगर देखेंगे आप fourteen thousand nine sixty six point nine five. So basically आज जो इतनी भयंकर सिचुएशन मार्केट में चल रही है उसके बावजूद इसका शेयर आज फिफ्टीन थाउजेंड एट्टी फाइव का है। मतलब किसी इंसान ने सन 2000 में अगर एक शेयर खरीदा होगा साढ़े सत्रह का, तो आज वो शेयर की कीमत कितनी हो चुकी है, फिफ्टीन थाउजेंड एट्टी फाइव। इकोनॉमी में क्या हो रहा है आज, कितनी डाउनफॉल पे है इकोनॉमी, फिर भी इस इंसान का पैसा कितना बढ़ चुका है। और सर अभी की अगर मैं सिचुएशन को हटा के इसका प्राइस देखना चाहूं, इनमें चार्ट्स आते हैं, धीरे धीरे मैं आपको इस ये भी क्लासेस में साथ साथ जहां जहां हमारे टॉपिक से लिंक हो पाएगा, प्रैक्टिकल नॉलेज में आपको इस चीज की भी देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। अगर आप यहां पे देखेंगे अभी आज का प्राइस, ये आपको स्क्रीन पे मैं लिख नहीं पाऊंगा लेकिन अगर आपको दिख रहा हो, बिल्कुल एंड में 2020 में इसका शेयर का प्राइस बिल्कुल डाउन पे आ चुका है। लेकिन अगर मैं इसको अपवर्ड जहां पे ये था वहां पे लेके जाऊं तो यहां पे अगर आप देखेंगे सर इसके शेयर का प्राइस 33,480, मतलब जब इकोनॉमी ठीक थी, ये ईयर आया था यहां पे 2018, 2018 में सर इसके शेयर का प्राइस 34,000 राउंड ऑफ करके 33,000 समथिंग था, 34,000 रुपी का एक शेयर। अंदाजा लगाने की कोशिश करिए सर, अगर किसी इंसान ने 2000 में सिर्फ 10,000 रुपए ही इस शेयर में इन्वेस्ट करे होंगे तो कितने शेयर आएंगे? 2000 में साढ़े सत्रह रुपए का एक शेयर था, तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने खरीदे होंगे इसने? 10,000 डिवाइडेड बाय 17.5, 571, मैं राउंड ऑफ कर देता हूं, 571 शेयर्स। 2018 की अगर बात करें, 571 शेयर्स और एक शेयर की कीमत 34,000, कितने रुपए हो गए ये?
ये आएगा आपके पास one nine four one four triple zero. Sir दस हजार रुपया अट्ठारह साल में one crore ninety four lakh fourteen thousand बन गया। मतलब आपने टू थाउजेंड ईयर में दस हजार रुपए को आयशर मोटर के शेयर में लगाकर छोड़ दिया, आपने पैसे को काम पर लगा दिया, पैसा अपने आप बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया और दो हज़ार अठारह में इतना पहुंच गया। अगर आप आज के हिसाब से भी हिसाब लगाएंगे तो भी बहुत ज्यादा यहां पे मार्जिन आएगा। I hope आपको समझ आया यहां पे क्या बोलना चाह रहे हैं। इस तरीके के एसेट्स क्रिएट करना ही अपने आप में क्या है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट है। किस तरीके से पैसे को कहां पर इन्वेस्ट करना है, कहां पर नहीं करना है, कब करना है, वो सारी चीजें are part of financial management. Still अगर आपको ये रिच डैड पुअर डैड में थोड़ी सी भी कंफ्यूजन रही हो जो मैंने आपको ये समझाया है, तो मैं आपसे बड़ा सिंपल सा एक सवाल पूछता हूं। सर दो लोग हैं, एक है ए, एक है बी। ये भी chartered accountant, ये भी सर chartered accountant, दोनों सेम टाइम पर chartered accountant बने, सेम अटेम्प्ट में chartered accountant बने। मैं कहता हूं ए का जो पैकेज आज लगा वो एक लाख रुपए पर मंथ का लगा, और एग्जाम्पल के लिए मैं कहता हूं बी का जो पैकेज लगा वो आज पांच लाख रुपए पर मंथ के हिसाब से लगा, और मान के चलते हैं अगले पांच छह सालों तक कोई प्रमोशन नहीं होगा, कोई इनको इंक्रीमेंट नहीं मिलेगा। मैं आपसे बस इतना सा सवाल पूछता हूं सर, आज की डेट में कौन आगे होगा? ऑब्वियसली आज की डेट में बी आगे होगा, क्योंकि बी पर मंथ का पांच लाख कमा रहा है। लेकिन मैं अब आपको एक सिनेरियो देता हूं, जो बी है इसके शौक बड़े हैं, शौक बड़ी चीज है, ये जितना कमाता है उतना खर्च कर देता है और ऐसी बड़ी बड़ी चीजों में खर्च कर देता है और बड़ी सारी लायबिलिटीज बना लेता है। पांच लाख की इनकम होने के बाद अगर इसको लगता है डाउन पेमेंट करके और बाकी लोन लेकर मैं एक करोड़ की गाड़ी खरीद लेता हूं तो ये खरीद लेगा। समझ आया? लेकिन जो हमारा ए है वो उसके शौक इतने बड़े नहीं हैं, वो कुछ पैसा अपना अपनी जरूरतों के लिए खर्च करता है, बाकी सारा पैसा सेव करके इन्वेस्ट कर देता है। मान लेते हैं साठ हजार रुपया एग्जाम्पल के लिए इसका खर्चों में निकल जाता है और चालीस हजार रुपया ये पर मंथ का सेव कर लेता है और सेव करके कहीं ना कहीं किसी अच्छी जगह इन्वेस्ट कर देता है। मैं पूछता हूं आफ्टर सेवन इयर्स एग्जाम्पल के लिए कौन आगे होगा? सर सात साल बाद बी की वही हालत होगी जो आज है। महीना शुरू होगा, बैंक अकाउंट में सैलरी क्रेडिट होगी, बहुत पैसा, लेकिन जैसे जैसे महीना खत्म होने को आएगा इस पे कुछ नहीं बचेगा, क्योंकि ये तो सारा खर्च कर देता है और लायबिलिटीज बहुत ज्यादा क्रिएट कर चुका है सात साल में।
ए की हालत क्या होगी? सर ए एक लाख रुपए पर मंथ तो कमा रहा होगा, लेकिन इसने बैंक बैलेंस इतना बड़ा क्रिएट कर लिया होगा क्योंकि हर महीने चालीस हजार इसने सेव किया है, तो साल में इतना सेव किया है इंटू सेवन, सात साल में इतना बड़ा अमाउंट सर ये सेव कर चुका होगा, ये इसका कॉर्पस बन चुका होगा, कैपिटल बन चुकी होगी, और इस कैपिटल पे हर साल इंटरेस्ट भी कमाया होगा, शेयर्स में इन्वेस्ट किया होगा तो डिविडेंड वगैरह वगैरह। कहने का मतलब है प्रिंसिपल, प्रिंसिपल पे इंटरेस्ट, उससे कंपाउंडिंग हो गई और प्रिंसिपल और बड़ा हो गया, कंपाउंडिंग हो होके हो होके सात साल में तो सर ये अमाउंट बहुत बड़ा बन चुका होगा। और आज इस अमाउंट पर इंटरेस्ट की या डिविडेंड की इनकम, मैं इसको पैसिव इनकम लिख देता हूं। पैसिव इनकम क्यों बोलेंगे इसको? आपने पैसा इन्वेस्ट कर दिया, अब आपको कुछ नहीं करना, उस इन्वेस्टेड पैसे पर आपको इंटरेस्ट या डिविडेंड मिल रहा है, आपकी पैसिव इनकम। एक लाख रुपए की तो इनकम इसको यहां से आ ही रही होगी जॉब से, पैसिव इनकम इस इन्वेस्टमेंट पर आ रही होगी, और ये इन्वेस्टमेंट का जो प्रिंसिपल अमाउंट है ये अलग। सर सात साल बाद ए तो बहुत आगे निकल गया बी से। समझ आया आपको ये? तभी एक कहावत भी होती है कि आपके हाथ में है कि आप किस तरीके से अपने पैसे को मैनेज करते हैं। कम पैसे को भी आप इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं कि आज तो नहीं, लेकिन आज से कुछ टाइम बाद आप बहुत अमीर बन सकते हैं। एनीवे, यहां पे आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट समझ आ रहा है कि अल्टीमेटली फाइनेंशियल मैनेजमेंट है क्या। I hope आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है यहां पे ये सारा। और हमने जो ये रिच डैड और पुअर डैड वाली एक कहानी सुनी, यहां से एक एंड में एक क्रक्स निकलता है जो कि हमारी फाइनेंस की दुनिया का एक प्रिंसिपल बनता है। सर क्या वो प्रिंसिपल? सर कुछ मेन फंडामेंटल्स फाइनेंस की दुनिया के ये निकलते हैं। पहला, जो पुअर डैड है या जो पुअर सोच है, बल्कि अब मैं ये कहूंगा जो पुअर सोच है फाइनेंस से रिलेटेड, वो कहती है study hard and you will find a good company to work for. और सर जो रिच सोच है वो क्या कहती है फाइनेंस की दुनिया में? Study hard, learn financials, learn financial management and you will get Find a good company to buy. Basically जो पुअर सोच है वो ये कहती है बस पढ़ाई कर लो, अच्छी सी नौकरी ले लो, बस नौकरी करो, बिल पे करो, आओ सो जाओ एंड रिपीट। लेकिन जो रिच सोच है हमारी फाइनेंस की दुनिया की, वो कहती है भैया पढ़ाई करो, फाइनेंशियल मैनेजमेंट सीखो और उसके बाद अपने कम पैसों को भी इस तरीके से मैनेज करो कि आज तो नहीं लेकिन कुछ टाइम बाद आपके पास बहुत पैसा हो जाए। समझ आया? अब फाइनेंशियल सीख कर, कॉर्पोरेट्स के फाइनेंस को समझकर आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि किस कंपनी के शेयर में पैसा लगाना चाहिए, किस कंपनी के स्टॉक में पैसा लगाना चाहिए, कौन सी सिक्योरिटी में पैसा लगाना चाहिए, कौन सी सिक्योरिटी में पैसा नहीं लगाना चाहिए। समझ आया आपको ये? और यहां से फंडामेंटल क्या निकलता है? पुअर सोच कहती है when it comes to money, और क्या फंडामेंटल यहां से निकला? पुअर सोच कहती है when it comes to money play safe and don't take risk. लेकिन रिच सोच क्या कहती है फाइनेंस की दुनिया में? Learn to manage risk. समझ आया? इसी तरीके से एक लास्ट प्रिंसिपल यहां पे क्या निकलता है? पुअर सोच कहती है I can't afford that, और रिच सोच कहती है I will find a solution, I will find a solution, how can I afford that, as simple as that. मेरे पास आज पैसे नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं उसको इस तरीके से मैनेज करूंगा, इस तरीके से इन्वेस्ट करूंगा कि कुछ टाइम बाद मेरे पैसे हो और मैं उस चीज को अफोर्ड कर पाऊं। As simple as that. I hope आपको ये पूरी कहानी समझ आई। यहां से बस मैंने आपको इतनी सी बात समझाने की कोशिश करी है, अल्टीमेटली फाइनेंशियल मैनेजमेंट है क्या। एंड बाय the way, अब ये बताना जरूरी है, ये कहानी मेरी अपनी नहीं है, ये एक ऑथर हैं और दुनिया के one of the biggest investor हैं, शायद आपने नाम सुना हो, रॉबर्ट कियोस्की। उनकी एक बुक है रिच डैड पुअर डैड, उसकी ये कहानी मैंने आपको बताई है, which is basically इतनी सी कहानी में पूरा एक फाइनेंस होता क्या है वो समझ में आता है। I hope आपको यहां से क्लियर हुआ थोड़ा थोड़ा ये है क्या। अब जैसे आपको जो जो चीजें मैंने यहां पे बताई हैं, अब जैसे आ, किसी किसी इंसान को कहां पे पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए, मैंने यहां पे आप रिच डैड कर रहे थे कि जितने आ रहे थे उस इनकम में पैसा इन्वेस्ट कर रहे थे, लेकिन वो पैसा कहां पर इन्वेस्ट हो ये बात कैसे पता चले। अब सर आप लोग फाइनेंस की दुनिया के लोग हैं, आप लोग chartered accountants बनेंगे, आपको मालूम होना चाहिए कि कहां पे कितना पैसा कैसे इन्वेस्ट किया जाता है। इसीलिए आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट का ये सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है। मैंने जो आपको ये कहानी सिखाई पुअर डैड रिच डैड वाली बात, यहां से जो बात निकलती है वो कहीं ना कहीं पर्सनल फाइनेंस की बात निकलती है कि एक इंडिविजुअल का फाइनेंस किस तरीके से, एक इंडिविजुअल रिच डैड और पुअर डैड, ये दो इंडिविजुअल्स थे, वो अपना फाइनेंस किस तरीके से मैनेज कर रहे थे। बट ये जो हमारा सब्जेक्ट है, ये बातें यही करेगा जो मैंने क्रक्स आपको इस कहानी से सिखाया है, बट ये बात पर्सनल फाइनेंस की नहीं करेगा, ये बात कॉर्पोरेट फाइनेंस की करेगा। तो हमें अपने सब्जेक्ट में जो पूरी बात करनी है वो सर कॉर्पोरेट फाइनेंस की बात करनी है। समझ आया आपको ये? चलिए, अच्छा सर, आपने बात करी कि यहां पे हमें कॉर्पोरेट फाइनेंस की बात करनी है, पर्सनल फाइनेंस, एक इंडिविजुअल के फाइनेंस को मैनेज की बात नहीं करनी अपने सब्जेक्ट में, कॉर्पोरेट फाइनेंस की बात करनी है। कॉर्पोरेट फाइनेंस में क्या इंपॉर्टेंट है, है होता क्या है कॉर्पोरेट फाइनेंस? अब मैं धीरे धीरे आपके कॉन्सेप्ट्स पर आ रहा हूं, अभी भी एक पर्टिकुलर चैप्टर के कॉन्सेप्ट्स पर नहीं, धीरे धीरे सब्जेक्ट के अपने कॉन्सेप्ट्स पर अब आना शुरू कर रहा हूं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, माल्या साहब का तो नाम आप सबने सुना होगा, विजय माल्या जी। अच्छा, विजय माल्या का जो लिविंग स्टैंडर्ड रहा है वो हमेशा से वही रहा है, live life the king size. लोग उनको इस टाइम पर जानते हैं सब गलत रीजंस की वजह से, लेकिन अगर इनकी स्टार्ट देखी जाए इनके बिजनेस की, स्टार्टिंग इन्होंने जब करी थी किंगफिशर ब्रूरीज वगैरह से, बहुत अच्छा बिजनेस चल रहा था इनका, बहुत प्रॉफिट्स आ रहे थे इनके बिजनेस को। लेकिन माल्या साहब के मन में फिर यह आया कि मैं अभी एक बिजनेस कर रहा हूं किंगफिशर ब्रूरीज का, मेरे को अब एयरलाइन के बिजनेस में एंटर करना है। ठीक है जी, करो एंटर। इन्होंने किंगफिशर एयरलाइंस के बिजनेस में एंटर किया। अब किंगफिशर एयरलाइंस के बिजनेस में जब इन्होंने एंटर किया तो इन्होंने पहले डोमेस्टिक फ्लाइट्स वगैरह से काम शुरू किया। अब लोगों के मन में एक हैरानी हुई उस टाइम पर, एयरलाइन का बिजनेस प्रॉफिटेबल चलाना एक लंबे टाइम तक बहुत टफ काम होता है। लेकिन किंगफिशर एयरलाइंस जब तक डोमेस्टिक एयरलाइंस के बिजनेस में थी, one of the most profitable airlines हुआ करती थी, one of the most expensive and one of the most profitable airlines में से एक हुआ करती थी ये। लेकिन फिर माल्या साहब के मन में यह आया कि मुझे अभी और आगे बढ़ना है, मुझे अपने इस धंधे को और एक्सपैंड करना है। तो उन्होंने कहा हमारा जो ये किंगफिशर एयरलाइंस का बिजनेस है जो डोमेस्टिकली सिचुएटेड है, इसको अब हम इंटरनेशनल लेवल पे लेके जाएंगे, हमें इंटरनेशनल फ्लाइट्स चलानी है।
अब इन्होंने क्या किया, इंटरनेशनल फ्लाइट्स अगर आपको चलानी है तो उसके लिए इंटरनेशनल लाइसेंस वगैरह आपको लेना पड़ता है। अब अपनी किंगफिशर एयरलाइंस से डायरेक्टली इंटरनेशनल जाने की बजाय उस टाइम पर एक एयरलाइंस हुआ करती थी, शायद आपने नाम सुना हो, Deccan Airlines. Kingfisher Airlines purchased Deccan Airlines, लेकिन ये ध्यान नहीं दिया, दो गलतियां हुई। एक गलती तो ये हो गई, जो डेक्कन एयरलाइंस थी वो ऑलरेडी लॉसेज में थी। जो कंपनी ऑलरेडी लॉसेज में थी उस कंपनी को माल्या साहब ने खरीद लिया। क्यों? बस डेक्कन एयरलाइंस के पास इंटरनेशनल फ्लाइट्स का लाइसेंस था, तो इन्होंने सिर्फ इंटरनेशनल फ्लाइट्स के लाइसेंस के लालच के चक्कर में और इस चक्कर में कि भाई चलो इनके एसेट्स आ जाएंगे, जो डेक्कन एयरलाइंस के अपने एयरप्लेन्स हैं वो सब आ जाएंगे, इन्होंने एक लॉस वाली कंपनी को खरीद लिया। पहली गलती। दूसरी गलती, इस एयरलाइन को खरीदने के लिए जो पैसा चाहिए था वो पैसा डेट से उठा लिया। अब डेट के ऊपर इंटरेस्ट लगता है और इंटरेस्ट अपने आप में एक फिक्स्ड एक्सपेंडिचर है। मतलब सर आपने डेट ले लिया, उस डेट के पैसे को आपने जहां पे भी इन्वेस्ट किया वो जगह पर अगर वो पैसा आपका डूब भी गया, कुछ इनकम आप उस पैसे से नहीं भी कमा पाए, तो भी आपको डेट की सर्विस करनी पड़ेगी। डेट की सर्विस का मतलब उस पे ये फिक्स्ड इंटरेस्ट आपको देना ही पड़ेगा। यही हुआ, डेक्कन एयरलाइंस खरीद ली जो कि ऑलरेडी लॉसेस में थी। डेक्कन एयरलाइंस के लॉसेस की वजह से जब ये किंगफिशर एयरलाइंस में मर्ज हुई, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल्स खराब हो गए। समझ आया? दूसरी चीज, इनका इंटरनेशनल बिजनेस ज्यादा नहीं चल पाया जिसकी इनको उम्मीद थी, तो इतने प्रॉफिट्स नहीं आ पाए जिनकी इनको उम्मीद थी। और इस डेक्कन एयरलाइंस को परचेज करने के लिए जो ये डेट लाए थे, उस डेट की ये लोग सर्विस नहीं कर पाए और वो एक्यूमुलेट होता गया, एक्यूमुलेट होता गया, इंटरेस्ट प्रिंसिपल में ऐड होता गया, कंपाउंडिंग होती गई, होती गई और वो इतना बड़ा अमाउंट क्रिएट हो गया। अल्टीमेटली किंगफिशर बिजनेस का, किंगफिशर एम्पायर का पूरे तरीके से नीचे जाना, डाउनफॉल का सबसे बड़ा रीजन ही क्या था? Financial mismanagement. आपने इतनी बड़ी फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट करी, लॉसेस वाली कंपनी या आने वाले टाइम में जिस कंपनी को लॉसेस आ सकते हैं उसका आपने फोरकास्ट गलत किया, फाइनेंशियल फोरकास्ट कहा जाता है इसको। एंड नंबर टू, इसको एक्वायर करने के लिए आपने डेट रेज किया। समझ आया? सो बेसिकली अब यहां से मैं बोलना क्या चाह रहा हूं, अब सीधा क्रक्स पे आता हूं। किसी भी कंपनी को पैसा चाहिए होता है मार्केट में, अगर आपको पैसा रेज करना है तो मार्केट से पैसा रेज करने के मेजरली आपके पास कुछ पर्टिकुलर सोर्सेज होते हैं। कोई भी कंपनी मार्केट से या तो इक्विटी से पैसा रेज कर सकती है, या सर प्रेफरेंस शेयर से पैसा रेज कर सकती है, या डेट से पैसा रेज कर सकती है, ठीक है। और इसी रेज्ड पैसे को मान लो इक्विटी से 200 करोड़ रुपया रेज किया, प्रेफरेंस से 200 करोड़ रुपया रेज किया, डेट से 100 करोड़ रुपया रेज किया, इस कंपनी के पास कितना पैसा इकट्ठा हो गया? 500 करोड़। यही पैसा ये कंपनी आगे इन्वेस्ट करती है। ये मैंने और कुछ नहीं बनाया, एक कंपनी की बैलेंस शीट बनाई है। बैलेंस शीट में एक तरफ आप एसेट्स दिखाते हैं और एक तरफ आप लायबिलिटीज दिखाते हैं। अगर मैं टी फॉर्म में रफली आपके सामने किसी कंपनी की बैलेंस शीट का फॉर्मेट रखूं तो यहां पे आप एसेट दिखाते हैं और यहां पे आप लायबिलिटीज। लायबिलिटीज में सबसे ऊपर इक्विटी, प्रेफरेंस, डेट वगैरह ये सब दिखाते हैं। इसका मतलब क्या है? यहां से पैसा आता है और इस पैसे को यह कंपनी अपने एसेट्स में इन्वेस्ट करती है। इसीलिए लायबिलिटी साइड पर जो आप कैपिटल एम्प्लॉयड दिखाते हैं, इक्विटी, प्रेफरेंस, डेट वगैरह, इसको सोर्सेज ऑफ फंड या सोर्सेज ऑफ फाइनेंस भी बोला जाता है। और ये जो एसेट साइड पर एसेट्स दिख रहे होते हैं, इनको एप्लीकेशन ऑफ फंड्स या एप्लीकेशन ऑफ फाइनेंस भी बोला जाता है। पैसा कहां कहां से आएगा वो है आपके सोर्सेज ऑफ फाइनेंस। उस पैसे को आप कहां कहां इन्वेस्ट कर रहे हैं वो है आपकी एप्लीकेशन ऑफ फंड्स। तो मैंने जो यहां पे ये क्रक्स रखा है उसमें यही रखा है। अब सर ये सोचना, इस कंपनी को 500 करोड़ रुपए की जरूरत थी क्योंकि इस कंपनी को 500 करोड़ रुपया इन्वेस्ट करके 500 करोड़ रुपए के एसेट खरीदने थे। सर इन एसेट से होगा क्या? सर इन एसेट्स में मशीन्स होंगी, बिल्डिंग्स होंगी, प्लांट होंगे वगैरह वगैरह, सारे एसेट्स होंगे। इन एसेट्स की मदद से ये कंपनी अपना प्रोडक्ट बना पाएगी या ये कंपनी जो भी सर्विस देना चाहती है मार्केट में कस्टमर्स को वो सर्विस दे पाएगी। सर ये प्रोडक्शन दे पाएगी या ये सर्विस प्रोवाइड कर पाएगी मार्केट में, इसी के बेसिस पर सेल्स होंगी, मतलब रेवेन्यू कमा पाएगी, और सर इसी के बेसिस पर कुछ प्रॉफिट आएगा, मतलब मैं इसको बोल सकता हूं कुछ रिटर्न आएगा। इतनी बात समझ आई? अब सर ये जो 500 करोड़ रुपए की आपको रिक्वायरमेंट थी, मार्केट में इसके सोर्सेज तो इक्विटी भी है, प्रेफरेंस भी है, डेट भी है, लेकिन पैसा ले तो कहां से ले? ये बात सोचना सर, ये बात को सोचने की जरूरत क्या है? जरूरत सर ये है, दो पॉइंट ऑफ व्यू से बात करी जा सकती है। एक इन्वेस्टर जो पैसा इन्वेस्ट कर रहा है, एक उस इंसान के पॉइंट ऑफ व्यू से या उस कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से जिसमें पैसा इन्वेस्ट हो रहा है। अब मान लो मैं हूं कंपनी, मेरे को पैसा चाहिए, आप हैं इन्वेस्टर, आपसे पैसा मांगने आया हूं।
पहले आपके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता हूं। आप कौन? इन्वेस्टर। सर आप अगर मुझे एज अ डेट पैसा देंगे या आप मुझे अगर एज अ इक्विटी पैसा देंगे, आपके लिए ज्यादा रिस्क किसमें है? सर आपके लिए ज्यादा रिस्क इक्विटी में है, क्योंकि अगर आपने मुझे पैसा दिया एज अ डेट तो मेरे को आपको इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा, चाहे मैं उस पैसे से कुछ कमा पाऊं या ना कमा पाऊं। लेकिन अगर आपने मुझे वो पैसा दिया है एज अ इक्विटी, तो इक्विटी पे सर मैं आपको डिविडेंड तभी बांटूंगा अगर उस पैसे से मैं आगे कुछ प्रॉफिट कमा रहा होऊंगा, क्योंकि आपने पढ़ा है डिविडेंड तभी बांटा जाता है जब प्रॉफिट होता है, जब प्रॉफिट नहीं होता तो डिविडेंड नहीं बांटा जाता। तो अगर मैं इन्वेस्टर के आपके पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो डेट लीस्ट रिस्की है, इक्विटी मोस्ट रिस्की है। लेकिन क्योंकि हम कॉर्पोरेट फाइनेंस की बात कर रहे हैं, मतलब एक कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें बात करनी है अपने सब्जेक्ट में, तो सर अब इसी बात को मैं एक कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कहना चाहूं तो क्या ज्यादा रिस्की है एक कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से? सर अगर मेरे पास आपने पैसा दिया है, मेरा बिजनेस चले ना चले, ज्यादा चले कम चले, इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा, फिक्स्ड है। दूसरी बात, मेरा बिजनेस डूब जाए कुछ ही हो जाए, जो डेट की प्रिंसिपल पेमेंट थी वो भी आपको लौटानी पड़ेगी। समझ आ गया आपको ये? तो सर मेरे लिए सबसे ज्यादा रिस्की क्या है? डेट। मेरे लिए इक्विटी लीस्ट रिस्की है। मैं कौन? Corporate company. मेरे लिए इक्विटी लीस्ट रिस्की क्यों है? अगर मैंने आपके पैसों पर प्रॉफिट कमाया तो आपको डिविडेंड बांटूंगा, अगर मैंने आपके पैसों पर कोई प्रॉफिट नहीं कमा पाया तो मेरे को आपको डिविडेंड भी बांटने की जरूरत नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, अगर आपका पैसा इन्वेस्ट करने के बाद मेरी कंपनी डूब गई तो सर इक्विटी की प्रिंसिपल पेमेंट भी देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपने पढ़ा है, नहीं पढ़ा है तो मैं बताता हूं, एक हायरार्की होती है। वाइंड अप के टाइम पर जब कंपनी को लिक्विडेट किया जाता है, वाइंड अप किया जाता है, तो सब सर सबसे पहले सरकारी ड्यूज पे, पे किए जाते हैं, स्टैट्यूटरी ड्यूज पे, पे किए जाते हैं। जब स्टैट्यूटरी ड्यूज पे हो जाते हैं, अगर कुछ बचता है तो क्रेडिटर्स उनकी पेमेंट करी जाती है, फिर कुछ बच जाता है तो डेट की पेमेंट करी जाती है, फिर कुछ बच जाता है तो प्रेफरेंस की पेमेंट करी जाती है। अगर उसके बाद भी कुछ बच गया तो सर मेरे को इक्विटी वालों को पैसा देना, नहीं तो किसी को कोई पैसा नहीं देना। समझ आया? तो सर कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से इक्विटी लीस्ट रिस्की है, डेट मोस्ट रिस्की है, क्योंकि पेमेंट तो सर करनी ही होगी डेट में कुछ कमाया या नहीं कमाया। लेकिन अब डेट में एक एक नुकसान गिनवा दिया मैंने आपको, नेगेटिव पॉइंट डेट का, और इक्विटी का एक पॉजिटिव पॉइंट गिनवा दिया। अब रिवर्स, सर डेट में यह रिस्क जरूर है कि प्रॉफिट आए या ना आए, बिजनेस चले या ना चले, एज अ कंपनी मेरे को आपको पेमेंट करनी पड़ेगी। लेकिन सर जो मेरी ओनरशिप है ना, डेट में मेरी ऑनरशिप डाइल्यूट नहीं हो रही, मैं आपको अपनी कंपनी का हिस्सा नहीं दे रहा हूं, शेयर नहीं दे रहा हूं। लेकिन सर इक्विटी में ना मेरी कंपनी की ऑनरशिप डाइल्यूट हो जाती है। अगर मैं आपसे एज अ इक्विटी पैसा रेज करता हूं तो उसके बदले मेरे को अपनी कंपनी का कुछ हिस्सा, कुछ शेयर आपको देकर उतने हिस्से का आपको मालिक बनाना पड़ेगा। मतलब सर इक्विटी का पॉजिटिव पॉइंट ये था, रिस्क कम है कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्योंकि पेमेंट एंड में होनी है। दूसरी बात डिविडेंड वगैरह की पेमेंट तब होनी है अगर कुछ कमाया। लेकिन सर दूसरा नेगेटिव पॉइंट है, ऑनरशिप डाइल्यूट हो जाएगी। अगर कोई कंपनी अपनी ऑनरशिप डाइल्यूट नहीं करना चाहती तो वो शायद इक्विटी से पैसा रेज ज्यादा ना करे। और सर डेट का एक नेगेटिव पॉइंट था, प्रॉफिट कमाओ या ना कमाओ, कुछ कमाओ या ना कमाओ, इंटरेस्ट की पेमेंट और डेट सर्विस करनी ही पड़ेगी। लेकिन सर एक पॉजिटिव पॉइंट था, ऑनरशिप डाइल्यूट नहीं होगी। समझ आया? अब किस सोर्स से कितना पैसा लेना है इसको बोला जाता है आप। अच्छा, मैंने प्रेफरेंस के बीच में बात नहीं करी, मैं करूंगा, ऑल्दो ये इक्विटी और डेट के बीच में आ जाता है। अच्छा, क्योंकि प्रेफरेंस में क्या होता है, अगर आपने आज प्रॉफिट नहीं कमाया, आज डिविडेंड नहीं बांट पाए और वो क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स हैं, तो आप आज का डिविडेंड अगले साल अरियर में खड़ा करके एक्यूमुलेट कर सकते हो। अगले साल प्रॉफिट नहीं आया, उससे अगले साल एक्यूमुलेट कर सकते हो। चार साल तक आप एक साल के डिविडेंड को अगले साल पे कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। चार साल तक भी अगर पैसा नहीं आया तो फिर आपको राइट ऑफ करना पड़ता है। मतलब डेट से कम रिस्क है लेकिन इक्विटी से ज्यादा रिस्क है, क्योंकि इक्विटी में तो बिल्कुल ही लास्ट में पेमेंट करनी होती है। एनीवे, ये बात मैंने आपसे इसलिए करी, कंपनी अब पैसा उठाए तो कौन से सोर्स से उठाए। इक्विटी और डेट को अगर मैं कंपेयर करूं, दोनों में कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स हैं, कुछ नेगेटिव पॉइंट्स हैं। अब प्रैक्टिकली ऐसा भी हो सकता है सर, अगर कोई कंपनी अपनी ऑनरशिप डाइल्यूट नहीं करना चाहती, रिस्क उठाने को तैयार है, तो डेट से पैसा उठा लो। और अगर कोई कंपनी रिस्क ज्यादा नहीं उठाना चाहती, ऑनरशिप डाइल्यूट करने को तैयार है, तो सर फिर इक्विटी से पैसा उठा लो। और प्रैक्टिकली बोला जाता है आपको एक बैलेंस्ड अप्रोच, एक मिक्स्ड अप्रोच चुननी पड़ती है। अगर मैं इसकी प्रैक्टिकल रेफरेंस आपको देना चाहूं, आपने सुना होगा रिलायंस की सऊदी अरेमको कंपनी के साथ एक डील हुई थी, जिसमें इन्होंने अपने एक बिजनेस सेगमेंट जिसका नाम है O2C, O2C oil to chemicals. Actually पहले क्या था, रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड, उसी में यह बिजनेस इंक्लूडेड था। कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट जब बनती थी तो sir oil to chemical business के लिए रिलायंस ने बहुत ज्यादा डेट ले रखा था।
तो वो consolidated balance sheet, consolidated balance sheet का मतलब सारी कंपनीज की मिक्स्ड एक बैलेंस शीट। ये आप अपने ग्रुप टू के एडवांस अकाउंट्स में होल्डिंग कंपनी अकाउंट्स एक चैप्टर पढ़ेंगे, वहां पे आप ये बात पढ़ेंगे, कंसोलिडेटेड अकाउंट्स बनाना सीखेंगे। जितनी भी सब्सिडरीज कंपनीज हैं उन सबकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को जोड़ के एक कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाना। तो सर जब रिलायंस की ये स्टेटमेंट्स बनती थी, O2C business segment के लिए इन्होंने जितना भी लोन ले रखा था, बहुत ज्यादा लोन ले रखा था, वो पूरी रिलायंस की डेट इक्विटी रेशियो को खराब कर देता था। इन्होंने इस O2C chemical division को, ऑयल टू केमिकल वाले डिवीजन को सऊदी अरेमको नाम की कंपनी को सेल आउट कर दिया, हाइव ऑफ कर दिया। इससे ये जो डेट था वो शिफ्ट होके एक दूसरी कंपनी की बैलेंस शीट में चला जाएगा। समझ आया? अल्टीमेटली इन्होंने रिलायंस की बैलेंस शीट से डेट कम कर दिया। अब सर इससे रिलायंस को फायदा क्या होगा? रिलायंस को सर फायदा यह होगा, आप अपने आप को एक इन्वेस्टर समझ लीजिए, आपको एक कंपनी में इन्वेस्ट करना है। जब किसी कंपनी में इन्वेस्ट किया जाता है तो उस कंपनी के फाइनेंशियल्स को एनालाइज किया जाता है कि सर इस कंपनी में पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अब कोई भी इन्वेस्टर रिलायंस में जब पैसा इन्वेस्ट करने के लिए रिलायंस के फाइनेंशियल्स देखता था तो उसको रिलायंस में बहुत ज्यादा डेट दिखता था। जब रिलायंस में बहुत ज्यादा डेट दिखता था तो इन्वेस्टर को यह कंपनी बहुत रिस्की दिखती थी, क्योंकि जिस कंपनी में बहुत ज्यादा डेट है वो कंपनी थोड़ी सी रिस्की मानी जाती है। क्यों? अभी मैंने वो बात डिस्कस करी। सर अगर कंपनी ने ज्यादा डेट उठा रखा है तो रिस्क इसलिए है, कल को अगर कंपनी किसी साल प्रॉफिट नहीं कमा पाई तो भी कंपनी को डेट पे इंटरेस्ट देना पड़ेगा। कहां से लाएगी इंटरेस्ट देने का पैसा? इस वजह से ऐसी कंपनीज को रिस्की माना जाता है। सो बेसिकली अब रिलायंस कंपनी में डेट बहुत ज्यादा दिखता था, इसलिए इन्वेस्टर्स को यह कंपनी थोड़ी रिस्की ज्यादा दिखती थी। रिस्की दिखने की वजह से जो इन्वेस्टर बहुत ज्यादा रिस्की जगह पर पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, वो इन्वेस्टर रिलायंस के शेयर में पैसा नहीं लगाते थे। अब इन्होंने O2C division को सऊदी अरेमको में शिफ्ट कर दिया, हाइव ऑफ कर दिया। इस वजह से यहां से यह डेट हट गया। जैसे यहां से यह डेट हटा, अब जब वही इन्वेस्टर इस रिलायंस कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए इसके फाइनेंशियल्स को एनालाइज करने बैठेगा, इसकी बैलेंस शीट देखेगा, तो उसको डेट नहीं दिखेगा इतना ज्यादा, तो उसको यह कंपनी पहले के कंपैरेटिवली रिस्की कम दिखेगी। तो जो इन्वेस्टर कम रिस्क उठाकर भी अच्छी कंपनी के शेयर में पैसा लगाना चाहता था, वो पहले नहीं लगा रहा था, सर अब लगा देगा। अब लगा देगा तो मतलब रिलायंस के शेयर की डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी, प्राइस बढ़ सकती है।
ये एक इसका फंडामेंटल था। अल्टीमेटली यहां से भी मैं आपको समझाना क्या चाह रहा हूं कि किसी भी कंपनी के लिए कितना जरूरी हो जाता है इक्विटी, प्रेफरेंस और डेट इन सोर्सेज ऑफ फाइनेंस से सही प्रोपोर्शन में पैसा उठाना। सर ये जो इस पोर्शन का पार्ट है, ये आपके पास एक चैप्टर है। एक तरह से अब मैं आपको पूरा आपका सिलेबस समझा रहा हूं करना क्या है। Cost of capital and capital structure theories. इस चैप्टर में सर हम इस तरफ का यह सवाल सीखेंगे कि किस सोर्स से पैसा उठाना चाहिए और कितना उठाना चाहिए। समझ आया? उसके बाद सर ये 500 करोड़ रुपया इकट्ठा तो हो गया, हमने ये भी पता लगा लिया इस चैप्टर में जो भी सीखा इस चैप्टर के फंडामेंटल से हमने ये पता तो लगा लिया कि किस सोर्स से कितना पैसा उठाना चाहिए। अब बात आती है कितना पैसा कौन से एसेट में इन्वेस्ट करूं, पैसा कहां पे इन्वेस्ट होगा, कैसे इन्वेस्ट होगा। सर इस तरफ का ये सवाल आप सीखेंगे, एक चैप्टर आएगा आपके पास कैपिटल बजटिंग। इस चैप्टर में सर आपने इस तरफ का ये सवाल सीखना है। समझ आया? अच्छा, एक तरह से मैंने आपसे यहां पे ये जो एग्जांपल डिस्कस किया है कंपनी की balance sheet, equity, preference, debt, इस पैसे को एसेट्स में इन्वेस्ट किया जाता है। यहां पे अभी मैं लॉन्ग टर्म एसेट्स मतलब नॉन करंट एसेट्स की बात कर रहा हूं, मतलब मैंने इस तरफ कैपिटल एम्प्लॉयड की बात और इन्वेस्टमेंट के लिए इस पैसे को कौन से लॉन्ग टर्म एसेट में इन्वेस्ट किया जाएगा उसकी बात मैंने कर ली है। आपके मन में आ सकता है सर इक्विटी, प्रेफरेंस और डेट के पैसे को सिर्फ लॉन्ग टर्म एसेट में क्यों, करंट एसेट में भी तो इन्वेस्ट करेंगे। नहीं, ये भी हम समझेंगे एक्चुअली में। अब एक और चीज होती है, लॉन्ग टर्म सोर्सेस से जो पैसा आया होता है उस पैसे को लॉन्ग टर्म एसेट में ही इन्वेस्ट किया जाता है। For the simple reason sir, long term sources से पैसा उठाया है तो लॉन्ग टर्म में ही वापस करने की जरूरत पड़ेगी, तो उस पैसे को लगाओ भी ऐसी जगह पे जिसमें लॉन्ग टर्म में ही इनकम आएगी, ताकि तब इनकम आए जब उस पैसे को लौटाना होगा। पैसा लौटाना लॉन्ग टर्म में है तो पैसा आए भी लॉन्ग टर्म में। समझ आया? अब सर इसके बाद आते हैं फिर बैलेंस शीट में आपके पास या तो इधर करंट लायबिलिटीज जिसको आप non current sorry current liabilities बोलते हो, या फिर इधर आ जाते हैं आपके करंट एसेट्स।
करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटीज के बारे में जो भी बात होगी अल्टीमेटली इसके बारे में कहते हैं ये हमारे कंपनी के डे टू डे ऑपरेशंस की वजह से जनरेट होते हैं। डे टू डे ऑपरेशन को रन किया, इस वजह से कंपनी ने प्रोडक्शन करी, स्टॉक तैयार हुआ, करंट एसेट। कंपनी ने मार्केट में प्रोडक्ट बेचा, उधारी में बेचा, डेटर क्रिएट हो गया, करंट एसेट। बाकी सारी चीजें इनके बारे में जो बात होगी, आपके पास एक चैप्टर आएगा वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट। इस चैप्टर में सर आप current asset and current liabilities का फाइनेंशियल मैनेजमेंट पे क्या इंपैक्ट होता है एक कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो बात आप इस चैप्टर में करेंगे, working capital management. At the end of the day आपने पैसा कहां से पैसा उठाया, इक्विटी प्रेफरेंस डेट, उस पैसे को कहां कहां लगाया, इस सब के बाद आपने बिजनेस रन किया और सर कुछ प्रॉफिट कमाया। अब बात आएगी इस प्रॉफिट को बांटने की, और मैं किसके हिस्से में बांटने की बात कर रहा हूं। सर इक्विटी के हिस्से में जब इस प्रॉफिट को बांटोगे तो एज अ डिविडेंड बांटोगे। तो डिविडेंड बांटना चाहिए या नहीं बांटना चाहिए? बांटना चाहिए तो कितना बांटना चाहिए, जितना प्रॉफिट कमाया क्या सारा बांट दूं या कुछ हिस्सा बांटूं, ये सारी चीजें। और डिविडेंड बांटा या नहीं बांटा, ज्यादा बांटा या कम बांटा, क्या इस बात का इंपैक्ट एक कंपनी के शेयर प्राइसेस पे पड़ता है या नहीं, ये सारी बातें आपके पास एक चैप्टर आएगा डिविडेंड पॉलिसी। ये सारी बातें सर आपको इस चैप्टर में पढ़नी है। आइए अब मैं एक बार आपको आपके फाइनेंशियल मैनेजमेंट का सिलेबस दिखाता हूं। मेजर मेजर मैंने आपसे अभी डिस्कस किया। ये जो आपके पास, ये आपको जो बुक मिलेगी उसकी सॉफ्ट कॉपी मैंने खोली हुई है। ये जो आपकी स्क्रीन पर आपको पहला पहला चैप्टर दिख रहा है, scope and objectives of financial management, ये टॉपिक सर आपका थ्योरी टॉपिक होगा। इसमें आप थ्योरी पढ़ेंगे। जो मैंने अभी आपको कहानी सुनाई या बेसिक बेसिक बातें डिस्कस करी ना कि ये कंपनी कहां से पैसा उठा सकती है, प्रेफरेंस इक्विटी डेट वगैरह वगैरह, इक्विटी में रिस्क ज्यादा होता है और डेट में, सॉरी डेट में रिस्क ज्यादा होता है, इक्विटी में कंपैरेटिवली रिस्क कम होता है from the point of view of company वगैरह वगैरह, ये सारी थ्योरी वाली बातें आपके इस पहले चैप्टर में होंगी। ठीक है, दूसरा चैप्टर जिससे हम, जो कि हमारा पहला चैप्टर होगा, रिस्क एंड लिवरेज एनालिसिस। एक तरह से जो मैंने आपसे ये बात करी कि पैसा कहां कहां पे कैसे कैसे उठाना है और कैसे इन्वेस्ट होना है, उसकी मिक्सचर्ड बात, बेसिकली उनका बेसिक रिस्क एंड लिवरेज में डिस्कस किया जाता है।
Cost of capital and capital structure theories, ये मैंने अभी आपको बताया कहां कहां से पैसा उठाया जाएगा, वो वाली बात इस चैप्टर में करी जाएगी। बेसिकली बहुत किताबों में, काफी सारे ऑथर्स की बुक्स में ये वाला जो चैप्टर है ये दो पार्ट्स में होता है। एक पार्ट होता है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, एक पार्ट होता है कैपिटल स्ट्रक्चर थ्योरीज। अल्टीमेटली ये कंबाइंड है, तो हमारी किताब में ये कंबाइंड चैप्टर दिए हुए हैं, कंबाइंड इनके क्वेश्चंस हैं, ठीक है। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं, घबरा मत जाना अगर किसी पर्टिकुलर बुक में आप देख लें कि सर इस बुक में तो 11 चैप्टर है, 12 चैप्टर है, आपकी बुक में एक चैप्टर कम है क्योंकि मैंने कंबाइंड कर रखा है। अच्छा, टाइम वैल्यू ऑफ मनी, अब जो टाइम वैल्यू ऑफ मनी है वो मैं अलग से नहीं, ये आपको कहीं ना कहीं कैपिटल बजटिंग के साथ ही रिलेटेड है। बाय the way, जो मैंने आपसे यहां पे बात करी कि पैसा आ तो गया इस कंपनी के पास, ये पैसा कहां कहां पे कैसे कैसे इन्वेस्ट होगा, किस एसेट में इन्वेस्ट होगा, इसकी एक बात तो आप करेंगे कैपिटल बजटिंग के चैप्टर में, और इसी के बारे में एक बात आप करेंगे, एक और चैप्टर है आपके पास, risk and uncertainty in capital budgeting. इन दोनों चैप्टर्स में पैसा कहां कहां कैसे कैसे इन्वेस्ट होना चाहिए, कौन से एसेट में कंपनी को पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए, इन दोनों चैप्टर्स में आप ये बात करेंगे। सो बेसिकली एक यहां पे कैपिटल बजटिंग है, एक risk and uncertainty in capital budgeting है। पहले ये वाला चैप्टर आपका सीए फाइनल में हुआ करता था, न्यू कोर्स में वहां से उठा के सीए इंटर में डाला गया है। फिर आपके पास एक चैप्टर आएगा लीजिंग डिसीजंस, बड़ा ही इंटरेस्टिंग छोटा सा आसान सा चैप्टर होगा, कहीं ना कहीं कैपिटल बजटिंग जैसी ही बातें होंगी, ऑल्दो इसमें हम ये बात करेंगे इन्वेस्टमेंट की ही बात करनी है। ये जो 500 करोड़ रुपया इकट्ठा हो गया था इसको कौन से एसेट में इन्वेस्ट करना है, बात यही करनी है। लेकिन लीजिंग के चैप्टर में हम ये बात करेंगे इस एसेट को खरीदना भी है या किराए पर ले आऊं। भाई अगर किराए पर लेके एसेट से काम निकलता हो वो भी सस्ते में, तो क्यों मैं बेफिजूल में अपना ये पैसा इस एसेट को खरीद कर ब्लॉक करूं। इस तरीके की बातें लीजेस के चैप्टर में होंगी। डिविडेंड डिसीजन, इस चैप्टर की बात मैंने आपसे कर ली। वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, ये बात मैंने आपको कर ली। फाइनेंशियल रेशियोज, ये एंड में आएगा एक चैप्टर आपके पास, कंपनीज की रेशियो निकालना, डेट इक्विटी रेशियो वगैरह वगैरह। ये चैप्टर प्रैक्टिकली, अगर मैं थ्योरेटिकली अपने पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो सर बड़ा आसान सा चैप्टर होने वाला है, ठीक है। लेकिन अगर मैं प्रैक्टिकल रेलेवेंस की बात करूं ना सर, फाइनेंशियल रेशियोज की बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल रेलेवेंस होती है। किसी इंसान को जब स्टॉक मार्केट में किसी भी पर्टिकुलर शेयर में पैसा इन्वेस्ट करना होता है ना, ये चैप्टर बहुत काम का होता है, क्योंकि अल्टीमेटली कंपनी की रेशियोज को देखकर हम फोरकास्ट लगा सकते हैं कि कंपनी आने वाले टाइम में कैसा परफॉर्म कर पाएगी। समझ आया? तो इस तरीके के आपके ये चैप्टर्स हैं। लास्ट चैप्टर है आपका टाइप्स ऑफ फाइनेंसेस, ये भी आपका थ्योरी चैप्टर है।
समझ आ गया? I hope syllabus क्या है, किस तरीके की बातें आपको इस सब्जेक्ट में करनी है, एक वो बेस पहले आपका तैयार हुआ। क्योंकि मैं डायरेक्टली पहले चैप्टर के कॉन्सेप्ट से शुरू अभी तक इसलिए भी नहीं करना चाह रहा था कि मैं पहले चैप्टर के कॉन्सेप्ट शुरू कर दूं, उसके बाद आपसे कोई पूछे बाहर कि भाई साहब एक बार बताना फाइनेंशियल मैनेजमेंट होता क्या है, हम कहें देख भाई ऐसा है, हमसे कैपिटल बजटिंग पूछ ले, हमसे risk and uncertainty in capital budgeting पूछ ले, हमसे रिस्क एंड लिवरेज एनालिसिस पूछ ले, हम बता देंगे। फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या होता है हमको नहीं मालूम। वो नहीं होना चाहिए। प्रैक्टिकल तरीके से चीजों को सीख कर चलना है, सो that सिर्फ ये सोचकर पढ़ना कि भाई पेपर देने हैं, बेटा मजा नहीं आएगा। हमको एक प्रैक्टिकल अप्रोच लेके पढ़ना है, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स के साथ पढ़ना है। एक तरह से मैं ये नहीं बोलूंगा हमको पढ़ना है, मैं ये बोलूंगा हमको फाइनेंशियल मैनेजमेंट सीखनी है, जो कि आपकी प्रैक्टिकल जिंदगी में भी काम आएगी, आपके पेपर में भी काम आएगी और आपको इस सब्जेक्ट से प्यार हो जाएगा। और जब हमें किसी सब्जेक्ट से, किसी चीज से प्यार हो जाता है ना सब्जेक्ट से, उसके बाद अपने आप दिल करता है, अपने आप मोटिवेशन आती है उसको करने में। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सर मैंने आपसे अभी पूरा सिलेबस तो एक बार डिस्कस किया है क्या पूरे फाइनेंशियल मैनेजमेंट में जो हमको करना है। जो यहां पर अब हम करेंगे कैसे, पहले सारे प्रैक्टिकल टॉपिक्स अपने पूरे करेंगे, एंड में अपने थ्योरी टॉपिक्स पूरे करेंगे, क्योंकि फाइनेंशियल मैनेजमेंट में भी जो ये थ्योरी होती है वो सर दो तरीकों की होती है, एक होती है कॉन्सेप्चुअल थ्योरी, एक होती है प्योरली थ्योरी। जो तो सर कॉन्सेप्चुअल थ्योरी है वो तो जैसे जैसे हम एक एक चैप्टर को पढ़ते जाएंगे उसके कॉन्सेप्ट्स में ही अपने आप कवर्ड अप होती जाएगी, और जो प्योरली थ्योरी है उसको हम एंड में करेंगे। ठीक है जी। अच्छा, और इसके लिए भी मैं आपको सेपरेट आपकी बुक में आपके नोट्स वगैरह हो गए उसमें से पढ़ेंगे, क्वेश्चन आंसर्स वगैरह के फॉर्मेट में है, रनिंग में नहीं है क्योंकि मैं समझता हूं बीइंग अ स्टूडेंट रनिंग में अगर हूं तो वो मजा नहीं आता है फिर उससे पढ़ने में, तो क्वेश्चन आंसर्स फॉर्मेट में है। बाय द वे, ऑल्दो मैं आपके कोर्स के साथ साथ आपको इन चीजों के बारे में बताता रहूंगा जैसे जैसे चैप्टर होंगे, ऑल्दो आपकी बुक में ही इस तरीके से आपके पास पूरा वेटेज है कि कौन सा चैप्टर या कौन से चैप्टर्स की ग्रुपिंग्स कितने परसेंटेज की वेटेज रखती हैं from the paper point of view. ये मैंने अपनी मर्जी से नहीं दिया है, ये आईसीएआई का ही प्रेस्क्राइब्ड है। इसी तरीके से किस तरीके की नॉलेज आपसे इंस्टीट्यूट मांगता है, कॉम्प्रिहेंशन नॉलेज मांगता है, एनालिसिस या एप्लीकेशन, कॉम्प्रिहेंशन मतलब theoretical knowledge, analysis and application मतलब प्रैक्टिकल नॉलेज, वो किस तरीके के क्वेश्चंस में कैसे मांगता है, इस तरीके के क्वेश्चंस होंगे जिनके आगे लिस्ट स्टेट डिफाइन वगैरह ऐसी बातें लिख रखी होंगी। एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन किस तरीके के होते हैं जिसमें कैसी नॉलेज हमको दिखानी पड़ेगी, वो सारा मैं आपको साथ साथ बताता रहूंगा, ऑल्दो ताकि बाद में भी आपको ध्यान रहे, आपकी बुक में वो सब भी डला हुआ है, क्योंकि at the end of the day हमें सीखना तो है लेकिन हमें प्रिपेयर तो अपने एग्जाम के लिए ही करना है। तो जैसा मेरे से आईसीएआई मांगता है हमें बिल्कुल उसके अकॉर्डिंग प्रिपेयर करके चलना होगा। और बाकी मैंने यहां पे आपको जो हम ये एक लिस्ट डाल रखी है, ऑल्दो सारे सब्जेक्ट्स की है, हमारे मतलब के लिए सिर्फ हमारा अपना ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट का सब्जेक्ट है। कॉम्प्रिहेंशन एंड नॉलेज मतलब थ्योरेटिकल नॉलेज 20 से 30% चाहिए आपको एफएम में, और एनालिसिस एंड एप्लीकेशन मतलब प्रैक्टिकल नॉलेज आपको अपने इस सब्जेक्ट में 70 टू 80% चाहिए। यहां से ये बात मैं आपको क्यों बता रहा हूं, ताकि आपको ये आइडिया लग जाए कि मैक्सिमम जो आपका पेपर एफएम वाले पार्ट का होने वाला है वो प्रैक्टिकल बेस्ड होने वाला है। ठीक है जी, आइए अब स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डालिए रिस्क एंड, ये आपका चैप्टर है, risk and leverage analysis. Heading डालिए एक बार, रिस्क एंड लिवरेज एनालिसिस। पहले तो इसका मतलब समझते हैं। अच्छा, इसका ध्यान रखिएगा प्लीज, साथ साथ सारे नोट्स बनाइएगा क्योंकि वो नोट्स आपके बहुत काम आने वाले हैं बाद में, और सभी क्वेश्चंस को प्रॉपरली करिएगा। और मैं तो बल्कि ये कहूंगा दो नोटबुक्स बनाइएगा, दो रजिस्टर्स बनाइएगा, एक जो मैं क्लास में आपको क्वेश्चंस करवाऊंगा और एक होमवर्क क्वेश्चंस के लिए अलग, सो that वो सेपरेटेड रहे। कॉन्सेप्ट नोटबुक, कॉन्सेप्ट रजिस्टर आपके पास अलग मेंटेन हो, ताकि पेपर से एक दिन पहले जब आप रिवीजन करें तो आपके पास क्रक्स में सारे नोट्स, सारे कॉन्सेप्ट्स एक जगह पर होने चाहिए। ठीक है, उस टाइम पे आपके पास, आपके साथ ये नहीं होना चाहिए पेपर से एक दिन पहले कि बीच बीच में से बड़े सारे क्वेश्चंस में बीच बीच में से आपको कॉन्सेप्ट ढूंढने पड़ रहे हैं। एनीवे, अब पहले तो इसका मतलब सीखते हैं सर, रिस्क का और लिवरेज का मतलब क्या है। मेन तो मेरे को यहां पे बात करनी है सर, लिवरेज का मतलब क्या है। देखो, रिस्क का तो मतलब आप जानते हो क्या, अनसर्टेनिटी। फ्यूचर में अगर किसी इवेंट में अनसर्टेनिटी दिखती है कि यार ये तो ऐसा भी हो सकता है, ये तो ऐसा भी हो सकता है, तो हर एक ऐसे इवेंट से रिस्क नजर आता है। ऐसे ही इवेंट को तो हम रिस्क कहते हैं। अगर फ्यूचर में कोई इवेंट मेरे को मालूम हो कि ये पक्का है, ऐसा होगा ही होगा, चाहे पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, पॉजिटिव है कि ऐसा होगा ही होगा, बहुत अच्छी बात है, नेगेटिव हो ऐसा होगा ही होगा, तो भी मुझको आज मालूम है, मेरे को वो काम करने की जरूरत नहीं है। रिस्क काहे का? रिस्क तो सब सर ये है, जब आप किसी काम में एंटर कर जाओ, आपको मालूम ही ना हो कि फ्यूचर में पॉजिटिव हो सकता है इससे रिजल्टेंट या नेगेटिव हो सकता है, वो उस चीज को रिस्क बोला जाता है। सर लिवरेज का मतलब क्या है? लिवरेज वर्ड आपने अपने ट्वेल्थ लेवल पे बिजनेस स्टडीज में भी सुना होगा। मतलब क्या है इसका?
अब इसको समझने के लिए, क्योंकि इसी से इस चैप्टर का बेस तो निकलेगा ही निकलेगा, आगे आपके और भी कई चीजों का इसी सब्जेक्ट में और कई चैप्टर्स का बेस निकलेगा, तो मैं आपको तीन एग्जांपल्स देके चलूंगा। एक बिल्कुल लेमैन एग्जांपल जिससे आपको एक बेसिक चीज समझ आए, फिर उसको अपनी स्टॉक मार्केट में एक बारी फिट करके देखेंगे कि स्टॉक मार्केट में ये चीज कैसे लगती है, क्योंकि ये जो लिवरेज शब्द है ये स्टॉक मार्केट में बहुत ज्यादा यूज होने वाली चीज है। प्रैक्टिकल समझ आएगा कि इसका मतलब क्या है। फिर हम इसको एक कंपनी के बिजनेस में मर्ज करके देखेंगे, बिजनेस में लिवरेज कहां पे होता है। सुनिए, सबसे पहले मैं लिवरेज की एक डेफिनेशन बोलता हूं हिंदी में और उसके बाद उसको समझना शुरू करते हैं। सर लिवरेज की डेफिनेशन बोली जाती है, ध्यान से सुनिएगा। लिवरेज एक ऐसा कंपोनेंट है जो बाहर से लाया जाता है। दोबारा रिपीट करता हूं सर, लिवरेज एक ऐसा कंपोनेंट है जो बाहर से लाया जाता है, वो कंपोनेंट मेरी खुद की कैपेबिलिटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा देगा। पूरा नहीं हुआ, लेकिन यहां तक की बात फिर रिपीट करता हूं। सर लिवरेज एक ऐसा कंपोनेंट है जो बाहर से लाया जाता है, मेरे पास है नहीं, कहीं बाहर से ला रहा हूं, और वो कंपोनेंट मेरी खुद की क्षमता को, मेरी खुद की कैपेबिलिटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा देता है। मेरी कैपेबिलिटी जब मल्टीपल टाइम्स बढ़ जाती है तो उससे हो सकता है कि मेरे को मल्टीपल टाइम्स फायदा हो जाए, या ऐसा हो सकता है कि उससे मेरे को मल्टीपल टाइम्स नुकसान हो जाए। यह है पूरी की पूरी लिवरेज की डेफिनेशन। मैं दोबारा एक बार रिपीट करता हूं सर, लिवरेज का मतलब एक ऐसा कंपोनेंट जो कि बाहर से लाया जाता है, मेरे पास नहीं है, वो कंपोनेंट मेरी खुद की कैपेबिलिटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा देता है। मेरी कैपेबिलिटी जब मल्टीपल टाइम्स बढ़ जाती है तो उसकी वजह से हो सकता है मेरे को मल्टीपल टाइम्स प्रॉफिट हो जाए, या हो सकता है उससे मेरे को मल्टीपल टाइम्स लॉसेस आ जाएं। सर आपने प्लेन उसमें ये लाइन बता दी, ठीक है, ऐसे तो समझ आ गया, लेकिन इसका रेलेवेंस नहीं समझ आ रहा। आइए सुनिए एक बिल्कुल लेमैन सा एग्जांपल जिसका हमारी स्टॉक मार्केट बिजनेस से कोई लेना देना नहीं, जो मैंने बोला है इसको समझाने के लिए सिर्फ। मान लो ये एक बहुत बड़ा पत्थर है, ठीक है, मेरे को ये पत्थर, ये रॉक यहां से मूव करना है। मेरी खुद की इतनी क्षमता नहीं, मेरी खुद की इतनी कैपेबिलिटी नहीं कि मैं अपने बेयर हैंड से इस रॉक को हिला पाऊं, ठीक, मेरी खुद की ये कैपेबिलिटी नहीं क्योंकि ये बहुत बड़ा रॉक है। मैंने क्या किया, एक छोटा पत्थर, वो भी गोल था, लेकिन एक छोटा पत्थर यहां पे रखा इसके पास।
अच्छा, इन दोनों पत्थर के बीच में मैंने एक ऐसे करके रॉड डाल दी, ठीक है। अब यहां से मैं इस रोड को पुल करूंगा, हो सकता है यह बड़ा पत्थर यहां से हिल जाए। एक तरह से ये जो रॉड और ये जो छोटा पत्थर है, इसने सर एक लिवर का काम किया है। वो बॉडी पार्ट वाला लिवर नहीं, इस जो टूल होता है लिवर, इसने सर एक लिवर का काम किया है। मेरी खुद की कैपेबिलिटी नहीं थी कि मैं अपने बेयर हैंड से इस बड़े पत्थर को मूव कर पाऊं। मैं बाहर से एक कंपोनेंट लाया। कौन सा कंपोनेंट? छोटा पत्थर और ये रॉड। तो मैं कंबाइंड इस कंपोनेंट को लिवर बोल देता हूं। तो सर मेरी खुद की कैपेबिलिटी नहीं थी अपने बेयर हैंड से इस पत्थर को हिलाने की, मैं बाहर से एक कंपोनेंट लाया ये लिवर, और इस लिवर की हेल्प से मेरी खुद की कैपेबिलिटी इतनी ज्यादा बढ़ गई कि मैं इस पत्थर पत्थर को हिला पाया। भाई इस रोड को भी पुल तो मैं ही करूंगा, अपने हाथों से ही करूंगा, लेकिन फिर भी वो बड़ा पत्थर हिला पाया मैं। I hope आपको समझ आया। सो बेसिकली बाहर से कंपोनेंट आया लिवर, जिसने मेरी कैपेबिलिटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ाया। मतलब मल्टीपल टाइम्स बढ़ाने का मतलब पहले मैं अपने हाथों से इस पत्थर को नहीं हिला पा रहा था, इस लिवर की हेल्प से मैं इस पत्थर को हिला पाया। लेकिन क्योंकि इस लिवर ने मेरी कैपेबिलिटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा दिया है, सर ये लिवर अपने साथ एक रिस्क लेके आया है। क्या रिस्क? अगर गलती से सर ये रोड टूट गई, मैं इसको जोर से पुल कर रहा था कि बड़ा पत्थर हिल जाएगा, ये रोड ही टूट गई, मेरे ही मुंह पे आके लगेगी। समझ आया? और नुकसान खूब हो सकता है। I hope आपको क्लियर हुआ। सो क्रक्स क्या निकला? वही जो डेफिनेशन मैंने बोली थी, लिवरेज का मतलब एक बाहर से लाया गया कंपोनेंट जो कि आपकी कैपेबिलिटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा देता है, लेकिन अपने साथ एक रिस्क का कंपोनेंट लाता है कि फायदा होगा तो वो भी मल्टीपल टाइम्स बड़ा पत्थर हिला पाओगे, नुकसान होगा तो वो भी मल्टीपल टाइम्स मुंह पे ही आके रोड लग जाएगी। समझ आया आपको ये? ऑल्दो लेमन बात थी, लेमन एग्जाम्पल था, हमारे बिजनेस से कोई लेना देना नहीं था, लेकिन लिवरेज की ये डेफिनेशन समझने के लिए जरूरी था। I hope आपको समझ आया। तो यहां से एक बात मैं बोल सकता हूं, जो ये लिवरेज का शब्द है ये लिवर वर्ड से ही डिराइव हुआ है। मैं इसका एक छोटा सा एग्जांपल और देता हूं सो that आपको पहले ये डेफिनेशन क्लियर हो जाए, फिर मैं इसको स्टॉक मार्केट में मर्ज करूंगा। जैसे ठीक है, मान लो <clears throat> जैसे एक कार है, अब मेरी खुद की कैपेबिलिटी तो है नहीं कि मैं अपने बेयर हैंड से कार को पुल कर पाऊं, नहीं कर, कोई भी नहीं कर सकता। अच्छा, जैक होता है, जैक को गाड़ी के नीचे डालते हैं, जैक को भी अपने हाथ से ही घुमाते हैं या पैर से करते हैं, लेकिन उसके बाद जैक की हेल्प से तो गाड़ी पुल हो जाती है। कहने का मतलब मेरी खुद की कैपेबिलिटी नहीं है कि मैं कार को पुल कर पाऊं अपने बेयर हैंड से, लेकिन बाहर से कंपोनेंट लाया जैक, उसको भी मैं अब खुद ही मूव करता हूं, लेकिन वो जैक नाम का कंपोनेंट जो बाहर से आया मेरी कैपेबिलिटी को इतना बढ़ा देता है कि मैं कार को पुल कर देता हूं, लेकिन अपने साथ एक रिस्क ले आता है। अगर गाड़ी के नीचे लेट के एक बंदा गाड़ी ठीक कर रहा है और गलती से जैक टूट गया तो सीधा ऊपर ही आके गाड़ी गिरेगी, क्योंकि खुद की तो इतनी कैपेबिलिटी क्षमता थी ही नहीं कि गाड़ी को पुल कर पाए। समझ आया? तो एक बार दोबारा क्रक्स बोलूंगा सर, लिवरेज का मतलब एक ऐसा कंपोनेंट जो बाहर से लाया जाता है, आपकी खुद की कैपेबिलिटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा देता है, जिसकी वजह से फायदा होगा तो मल्टीपल टाइम्स, नुकसान होगा तो वो भी मल्टीपल टाइम्स। आई होप आपको यह समझ आया। चलिए अब इसको एक बारी स्टॉक मार्केट में मर्ज करके देखते हैं, स्टॉक मार्केट में कहां पे लिवरेज लगता है। तो सर जब हम बात करते हैं स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट की, तो पहली बात, स्टॉक मार्केट में किस किस चीज में पैसा लगाया जा सकता है। यह मैं आपको स्टॉक मार्केट पढ़ाना नहीं शुरू कर रहा हूं, मेरा लिवरेज का कॉन्सेप्ट जहां पे फिट होता है मैं वही चीज आपको अभी सिखा रहा हूं। स्टॉक मार्केट में सर पैसा जब लगाया जाता है, एक तो इक्विटी में पैसा लगाया जा सकता है, उसके अलावा कुछ ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, यहां पर भी पैसा लगाया जा सकता है। देखते हैं अभी क्या होता है। इसके अलावा सर कुछ फॉरवर्ड फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, यहां पर भी पैसा लगाया जा सकता है। इसके अलावा इंडेक्स में भी पैसा लगाया जा सकता है, कमोडिटीज होती हैं, यहां पे भी पैसा लगाया जा सकता है, और आखिरी में फॉरेक्स में भी पैसा लगाया जा सकता है। इन कुछ चीजों में पैसा स्टॉक मार्केट में लगाया जा सकता है। अगर किसी के मन में आए सर डेट, बॉन्ड, यहां पे भी तो स्टॉक मार्केट में लगा लगा सकते हैं। म्यूचुअल फंड में अगर किसी के मन में आए, बेटा जी म्यूचुअल फंड अल्टीमेटली ये सारी चीजों से ही बनता है, मैं म्यूचुअल फंड की अलग से बात कर लूंगा। पहले मेजर तरीके से सर स्टॉक मार्केट में इन्हीं चीजों में पैसा लगाया जाता है। अब पहले फटाफट से एक बार ये बात समझ लेते हैं ये होता क्या है। देखो, इक्विटी का तो मतलब सिंपल सा है, किसी कंपनी के इक्विटी शेयर्स खरीदना। ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट और फॉरवर्ड फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट अब क्या होते हैं, इनमें एक बात है कॉमन और एक बात इन दोनों को अलग करवाती है। बड़ी सिंपल सी बात सर, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में एक सिंपल कॉमन बात यह है, मैं नॉर्मल आपसे बात करूं कि मेरे को आज कोई चीज बेचनी है, तो सर आज कोई चीज बेचने से पहले मेरे पास वो चीज पहले होनी चाहिए, तो ही मैं उस चीज को मार्केट में बेच सकता हूं। कहने का मतलब आज मैं मार्केट में जाके चिल्लाना शुरू कर दूं बीएमडब्ल्यू गाड़ी खरीद लो मेरे से, ग्राहक आ जाए वो कहें हां बेच, मैं कहूं है नहीं, लेकिन वो कहेंगे क्या पागल आदमी है। कहने का मतलब मेरे पास कोई चीज होनी चाहिए so as to sell that particular thing.
स्टॉक मार्केट इस चीज पर नहीं चलती है। ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट और फॉरवर्ड फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में स्टॉक मार्केट कहती है आपके पास अगर आज कोई चीज नहीं भी है तो भी उस चीज को बेच सकते हो इस शर्त पे कि फ्यूचर में उसको बाय जरूर करोगे। दोबारा रिपीट करता हूं, स्टॉक मार्केट कहती है आपके पास आज अगर कोई शेयर नहीं भी है तो भी आप उसको फ्यूचर में सेल आउट कर सकते हो इस शर्त पे कि बस फ्यूचर में उसको बाय जरूर करोगे। स्टॉक मार्केट कहती है हमें बाय और सेल कंप्लीट करना है so as to compute your profit. हमको इस बात से मतलब नहीं है पहले बाय किया हो फिर सेल किया हो, या पहले सेल किया हो फिर बाय किया हो। मतलब मैं इसका अगर रेफरेंस दूं, मान लो आज किसी शेयर का प्राइस सौ रुपए है, कल इस शेयर का प्राइस 120 हो जाए, फिर इस शेयर का प्राइस 130 हो जाए और चार दिन बाद इस शेयर का प्राइस 200 हो जाए या 250 मान लो, और हम यहां पर बैठे हैं। इस सिनेरियो में अगर मैं आपसे आज पैसा लगाने की बात करूं, सर आज क्या करना चाहोगे? बड़ी सिंपल सी बात है, प्रॉफिट तब आता है जब सस्ता खरीदो महंगा बेचो। अगर आपको मालूम हो आने वाले टाइम में पक्का पक्का ये होने वाला है, मान लो आपको ये मालूम है, तो सर आज सस्ता है शेयर तो आज बाय करोगे, फ्यूचर में महंगा हो जाएगा तब सेल कर दोगे, जो इनका डिफरेंस आएगा 150, ये आपका प्रॉफिट हो जाएगा। ये तो सर हो गई नॉर्मल ट्रांजैक्शन, पहले बाय किया फिर सेल किया, कर सकते हो। मैं इसका उल्टा सिनेरियो रख दूं, आज शेयर का प्राइस टुडे 250 है, कल 130 हो जाएगा, उसके अगले दिन 120 हो जाएगा और चार दिन बाद सौ रुपए हो जाएगा। मान लो आपको यह मालूम है आने वाले टाइम में यह होने वाला है, मतलब आपको मालूम है मार्केट बियरिश जाएगी आने वाले टाइम में, मार्केट गिरेगी। अब प्रॉफिट कब होता है? जब सस्ता खरीदो महंगा बेचो। लेकिन सर महंगा प्राइस तो आज है, तो आज बेचना चाहिए, आने वाले टाइम में प्राइस सस्ता है, आने वाले टाइम में बाय करना चाहिए। लेकिन सर इसमें तो मेरे को आज बेचना पड़ेगा, आज तो मेरे पे शेयर है ही नहीं, मैं कैसे बेच सकता हूं? Stock market will allow you to do it. Stock market कहेगी आज इस शेयर को बेच सकते हो इस शर्त पे कि फ्यूचर में बाय जरूर कर लेना। हमको बाय और सेल कंप्लीट करना है, हमको इस बात से मतलब नहीं है पहले बाय करो फिर सेल करो, या पहले सेल करो या फिर बाय करो। हमको ये ट्रांजैक्शन कंप्लीट करनी है सो that हम आपका प्रॉफिट निकाल पाए। बाय और सेल माइनस करके प्रॉफिट यहां पे भी 250 आ गया, ओ 150 आ गया। मतलब सर स्टॉक मार्केट में पैसा, स्टॉक मार्केट पे प्रॉफिट, मार्केट बुलिश ट्रेंड पे जाए, मार्केट बियरिश ट्रेंड पे जाए, दोनों में लगाया जा सकता है अगर आपको फोरकास्ट लगाना आता है, अगर आपको करेक्ट तरीके से फोरकास्ट लगाना आता है कि फ्यूचर में हो क्या सकता है, आप दोनों सिचुएशन में मार्केट गिरे या ऊपर जाए पैसा आप कमा सकते हो। एनीवे, फोरकास्ट कैसे लगाया? आपके मन में एक डाउट जरूर आएगा यहाँ पे, या एक एक्साइटमेंट जरूर आएगी, सर ये फोरकास्ट बताना कैसे लगाया जा सकता है? सर ये फोरकास्ट ही तो मेन चीज होती है, ये आप इतनी जल्दी आज ही की क्लास में नहीं सीख पाओगे, धीरे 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 इस पर थोड़ी थोड़ी बात करते रहेंगे हम। एनीवे आगे बढ़ते हैं। अच्छा तो सर ये जो रिवर्स ट्रांजैक्शन एंटर करने की अपॉर्चुनिटी होती है, ये आपके पास ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में भी होती है और फॉरवर्ड फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में भी होती है। ये तो है इन दोनों की कॉमन बात। अब सर फर्क क्या है? आज शेयर का प्राइस 250 है, मेरे को लग रहा था आने वाले टाइम में मार्केट गिरेगी और इस शेयर का प्राइस 100 रुपए हो जाएगा, लेकिन मेरा ये फोरकास्ट उल्टा पड़ गया, ये शेयर का प्राइस गिरने की बजाय बढ़ गया। मान लो ये शेयर का प्राइस 300 रुपए हो गया चार दिन बाद। अब सर मैंने जब आज सेल किया और सेल करते हुए अगर मैंने ये ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट खरीदा था, अगर तो फ्यूचर में हो गया 100 रुपए का प्राइस, तो मेरे को 150 रुपए का प्रॉफिट है। समझ आ रहा है आपको? ये दोबारा रिपीट करता हूं, मैंने आज 250 रुपए का जब शेयर सेल किया तो मार्केट ने मुझे कहा आज सेल कर लो, लेकिन फ्यूचर में खरीद जरूर लेना, इस बात का कॉन्ट्रैक्ट कर लो। मैंने कहा कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूं, लेकिन मैंने ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट किया। अगर मैंने ये ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट किया और फ्यूचर में प्राइस हो गया 100 रुपए, तो मेरे को फ्यूचर में 100 रुपए के प्राइस के हिसाब से 150 रुपए का फायदा हो रहा है, क्योंकि आज मैंने 250 रुपए का सेल किया है और कॉन्ट्रैक्ट किया था फ्यूचर में खरीदूंगा, फ्यूचर में रेट हो गया 100 रुपए का, तो खरीदना कितने का पड़ेगा, 100 रुपए का, बेच के कितने का रखा हूं, ढाई सौ रुपए का, तो फायदा हो गया 150 रुपए का। तो यहां पे मैं इस ट्रांजैक्शन को कंप्लीट कर लूंगा। लेकिन अगर प्राइस हो गया सर फ्यूचर में 300, तो बेच के आया हूं 250 में, शर्त लगाई थी कि फ्यूचर में खरीदूंगा जरूर, और जब फ्यूचर में खरीदने की बारी आई तो प्राइस हो गया 300। अब 300 में खरीदना पड़ेगा, खरीदूंगा फ्यूचर में 300 का, जबकि आज बेच के आया था 250 का, 50 का लॉस हो जाएगा। सर लॉस के केस में अगर आपने आज ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में शर्त लगाई थी, आप खरीदने से मना कर सकते हो। आप कह सकते हो मैंने जो वादा किया था, जब मैंने 250 का यह शेयर सेल किया था, तब मैंने एक प्रॉमिस किया था कि फ्यूचर में खरीदूंगा जरूर, मैं इस प्रॉमिस को पूरा नहीं करना चाहता। आप बोल सकते हो ऐसा अगर आपने ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट उठाया था। लेकिन सर अगर आपने ये फॉरवर्ड या फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट उठाया था तो कुछ भी हो जाए आपके पास ऑब्लिगेशन है, चाहे लॉस हो रहा हो चाहे प्रॉफिट हो रहा हो, आपको ये कॉन्ट्रैक्ट पूरा करना ही पड़ेगा। एनीवे आगे बढ़ते हैं। आप इतनी बात आई होप आपको समझ आ गई होगी, दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। एक में आप मना कर सकते हैं फ्यूचर में सेटल करने के लिए, एक में आपके ऊपर ऑब्लिगेशन आपको सेटल करना ही पड़ेगा। बाय द वे इंडेक्स अब क्या होता है?
सेंसेक्स में पैसा लगाना, निफ्टी में पैसा लगाना। आजकल एक बड़ी चीज पॉपुलर हो रही है निफ्टी फंड। सेंसेक्स या निफ्टी में पैसा लगाने का मतलब सेंसेक्स में भारत की टॉप थर्टी कंपनीज लिस्टेड होती हैं, निफ्टी में भारत की टॉप फिफ्टी कंपनीज लिस्टेड होती हैं। ये निफ्टी बना ही ऐसे है, N stands for national, IFTY fifty से बना, नेशनल फिफ्टी। तो निफ्टी में भारत की टॉप फिफ्टी कंपनीज होती हैं। इन सारी कंपनीज के इकट्ठे कंबाइंड भाव को निफ्टी बोला जाता है, जो कि एनएसई पर होता है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर। और इन थर्टी कंपनीज के कंबाइंड भाव को सेंसेक्स बोला जाता है, जो कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का स्टैटिस्टिक्स होता है। या फिर इसके अलावा BSE bank, small cap, mid cap वगैरह वगैरह, ऐसे कई सारे इंडेक्स और होते हैं। कमोडिटीज तो मतलब इसमें भी सेंसेक्स निफ्टी वगैरह में भी पैसा लगाया जा सकता है, निफ्टी फंड में पैसा लगाया जा सकता है। क्या होता है वो धीरे धीरे समझेंगे और डिटेल में। कमोडिटीज का मतलब गोल्ड में पैसा लगाना, गोल्ड बुलियन, सिल्वर में पैसा लगाना, कच्चे तेल में सट्टा खेलना, क्रूड ऑयल, अपना यहां पे आपका कुछ आपके ईटेबल्स वगैरह वाली चीजें आ जाती हैं, कोरिएंडर में सट्टा खेलना, या फिर अपना जिंक, कॉपर, मेटल वगैरह में सट्टा खेलना, वो सारी चीजें कमोडिटीज में आ जाती हैं। जैसे सेंसेक्स निफ्टी, ये भारत की टॉप मोस्ट थर्टी या फिफ्टी कंपनीज के शेयर से बना है। ऐसे ही एक होता है एमसीएक्स, ये कमोडिटीज का इंडेक्स होता है, ठीक है जी। फॉरेक्स तो आपको पता है, डॉलर में, यूरो में, sterlings, pounds, peso, Spanish currency वगैरह, इन सब में पैसा लगाना, सट्टा खेलना, फॉरेक्स में सट्टा खेलना। अच्छा, ये बात अब मैंने आपसे क्यों करी सर? इन सब सिक्योरिटीज के आगे ना कुछ ऐसी ऐसी बातें लिखी होती हैं। इक्विटी के आगे वन एक्स, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट के आगे फाइव एक्स, फॉरवर्ड फ्यूचर के आगे ट्वेंटी एक्स वगैरह वगैरह वगैरह। पहली बात, ये जो one x, five x, twenty x होता है सर, इसी को स्टॉक मार्केट में बोला जाता है टेक्निकल नाम लिवरेज। कैसे है ये लिवरेज? जो डेफिनेशन मैंने आपको बताई थी, आपकी कैपेबिलिटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा देगा, साथ में रिस्क ले आएगा वगैरह वगैरह, जो भी है बताता हूं अभी कैसे है। बट पहले तो ये समझ आया इसी को लिवरेज बोला जाता है। और अगर आप, पहली चीज तो ये हो गई, इसको लिवरेज बोला जाता है। दूसरी चीज सर, जो मैंने ये लिखा है one x, five x, twenty x वगैरह वगैरह, ये फ्लक्चुएटिंग होता है ये फिक्स्ड नहीं होता है। कहने का मतलब मैंने यहां पे one x, five x, twenty x जो लिखा है ये एग्जाम्पल के लिए लिखे हैं, मतलब ये मत कह देना सर फोर एक्स के आगे फोर हंड्रेड एक्स ही होता है, ये फ्लक्चुएटिंग होता है, बदलता है। तीसरी बात, ये सर हर स्टॉक ब्रोकर का अलग होता है। मतलब सर समझ नहीं आया, सर आपको किसी को भी इंसान को स्टॉक मार्केट में अगर पैसा लगाना है तो डीमैट अकाउंट खुलवाना पड़ता है। आप ये तो है नहीं सीधा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, सीधा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के पास पहुंच जाएंगे, हाँ जी मेरे को सौ रुपए लगाने हैं, हाँ जी मेरे को एक लाख रुपए लगाने हैं। स्टॉक एक्सचेंज ने कुछ स्टॉक ब्रोकर्स को अथॉरिटी दे रखी है कि हमारे बिहाफ पर लोगों के डीमैट अकाउंट खोल दो, ठीक है। जैसे ऐसे में अपस्टॉक्स आ जाता है, शेयर खान आ जाता है, मैं मार्केटिंग नहीं कर रहा हूं इनकी, एग्जांपल बता रहा हूं। इसी तरीके से जैसे इसमें जीरोधा आ जाता है, मैं पर्सनली जीरोधा सबसे ज्यादा यूज करता हूं। अब ये ये लोग होते हैं स्टॉक ब्रोकर्स। हर स्टॉक ब्रोकर ये लिवरेज अलग अलग देता है। समझ आया आपको ये? अच्छा, यहां तक की बात I hope आपको समझ आ गई। आगे आने से पहले यहां तक के बेसिक्स मेरे को पहले क्लियर करने हैं, यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो ये स्टॉक ब्रोकर देता है, ये स्टॉक एक्सचेंज नहीं देता है, इसका मैकेनिज्म भी अभी समझेंगे। दूसरी बात, प्रैक्टिकल हमारे कंसेप्चुअल की दुनिया में अगर मैं बात करूं, कंसेप्ट्स की दुनिया में बात करूं तो सर इनको लिवरेज कहा जाता है। प्रैक्टिकल दुनिया में बात करूं, स्टॉक मार्केट की लैंग्वेज में या ब्रोकर की लैंग्वेज में बात करूं तो सर इस लिवरेज वाले चीज को ये लोग बोलते हैं एमआईएस मल्टीप्लायर। एक होता है एमआईएस मल्टीप्लायर और एक होता है सीएनसी मल्टीप्लायर। अभी ये मैं आपको प्रैक्टिकली भी शो करूंगा क्या होता है ये मार्केट में। Margin intraday scare off, margin intraday scare off. इसी तरीके से जो सीएनसी मल्टीप्लायर होता है इसकी फुल फॉर्म होती है कैश एंड, एंड को एन बोल देते हैं, कैश एंड कैरी। बेसिकली अब यहां पर <clears throat> एक चीज और सुनिए बस, उसके बाद मैं कॉन्सेप्ट पे आ रहा हूं अपने चैप्टर के। जो मार्केट में जब आप स्टॉक मार्केट पे पैसा लगाते हैं सर, दो तरीकों से पैसा लगाया जाता है। एक होता है डिलीवरी ट्रेड और एक होता है इंट्राडे। डिलीवरी ट्रेड का मतलब होता है मैंने आज शेयर खरीदा, अब मैं इसको आज की आज बेच दूं, कल बेचूं, पांच साल बाद बेचूं, दस साल बाद बेचूं, बीस साल बाद बेचूं, बेचूं ही ना। मतलब मेरे को आज शेयर खरीदना है लेकिन आज बेचना नहीं है, अपनी मर्जी से जब मेरा मन करेगा मैं तब बेचूंगा। यह होता है सर डिलीवरी ट्रेड, ठीक है। इंट्राडे ट्रेड का मतलब क्या होता है?
अगर मैंने आज शेयर खरीदा है तो आज की आज उस शेयर को बेचकर ट्रांजैक्शन को स्केयर ऑफ करके प्रॉफिट या लॉस अपने घर लेके जाना होगा। अगर मैंने आज सुबह सुबह मार्केट खुली, साढ़े नौ बजे मार्केट ट्रेड स्टार्ट हो गया, मैंने दस बजे एक शेयर खरीदा, लेकिन मैं बेच नहीं रहा, लेकिन मैंने ट्रेड किया था इंट्राडे ट्रेड में, सर जब मार्केट क्लोज होने का टाइम आएगा तीन बीस से लेकर साढ़े तीन बजे के बीच में अपने आप यह शेयर बिक जाएगा। मतलब इंट्राडे ट्रेड का मतलब होता है बाय और सेल एक ही दिन में पूरा होना है, प्रॉफिट या लॉस पूरा का पूरा एक दिन में कमाओ। इसीलिए स्टॉक मार्केट में जिस चीज को सट्टा बोला जाता है वो इंट्राडे ट्रेड होता है, क्योंकि एक दिन में तो सर कुछ भी हो सकता है। समझ आया? इसलिए सबसे ज्यादा रिस्की यही होता है। अब ये जो एमआईएस मल्टीप्लायर है, इसकी फुल फॉर्म क्या थी? मार्जिन इंट्राडे स्केयर ऑफ। ये लगता है सर इंट्राडे के केस में। और ये जो कैश एंड कैरी होता है, नाम से ही पता चल रहा है, आज कैश लगा दो, उसके बाद कैरी करते जाओ जब तक मन है, ये लगता है सर डिलीवरी ट्रेड में। सो मार्केट में जब भी सीएनसी मल्टीप्लायर होता है वो डिलीवरी ट्रेड के केस में लगता है, जो एमआईएस मल्टीप्लायर होता है वो इंट्राडे में ट्रेड में लगता है। और मैंने इसी एमआईएस मल्टीप्लायर को क्या कहा था? लिवरेज। हमारी कंसेप्ट की दुनिया में इसको लिवरेज कहा जाएगा, ब्रोकर की या स्टॉक मार्केट की दुनिया में इसी को क्या कहा जाता है? एमआईएस मल्टीप्लायर। मतलब सर मैं बोल सकता हूं ये जो one x, five x, twenty x हैं, ये इंट्राडे में मिलते हैं। अगर आप इंट्राडे में ट्रेड करना चाहोगे तो आपको ये मिलेगा। अगर आप इंट्राडे ट्रेड नहीं, डिलीवरी ट्रेड, मतलब आज खरीद के जब मन करे तब बेचने वाला ट्रेड करना चाहोगे तो सर सबके आगे वन एक्स होगा। अब सर इतनी लंबी चौड़ी बातें आपने कर ली, जरा मतलब बता दो इसका। इसका मतलब सर ये है, मान लो किसी शेयर के आगे टेन एक्स लिखा हुआ है और मान लो एक शेयर सौ रुपए का है और मेरी जेब में लाख रुपया है, तो मेरी खुद की कैपेबिलिटी कितनी है, मैं खुद अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग इसके कितने शेयर खरीद पाऊंगा। सर लाख रुपए आपकी जेब में है, सौ रुपए एक शेयर का प्राइस है, तो सर बड़ी सिंपल सी बात है, आप हजार शेयर खरीद पाओगे। लेकिन क्योंकि इस शेयर के आगे टेन एक्स लिखा हुआ है, स्टॉक मार्केट मेरे को इसके हजार शेयर नहीं, हजार शेयर जो मैं अपने पैसों के अकॉर्डिंग खरीद सकता था, मल्टीप्लाई बाय टेन, मेरा ब्रोकर स्टॉक मार्केट से मेरे को दस हजार शेयर खरीदवाएगा। मतलब सर टेन एक्स लिखने का मतलब है आप अपनी कैपेबिलिटी, जितने आपकी जेब में पैसे थे उस अपने पैसों की कैपेबिलिटी के बल पर आप जितने शेयर खरीद पा रहे थे उसके टेन टाइम्स में आपको सट्टा खिलवाया जाएगा। समझ आया? ये अपॉर्चुनिटी है, आपकी मर्जी है, आप इस अपॉर्चुनिटी को मना कर सकते हैं कि मेरे को नहीं उठाना ये। पहले मतलब क्लियर हुआ? चलिए मैं एक बार आपको ये प्रैक्टिकल चीज भी दिखा देता हूं, ये क्या है। ये मैंने आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये जीरोधा की वेबसाइट खोली हुई है। Zerodha is one of the broker, stock broker. अच्छा डिस्क्लेमर, मैं कोई मार्केटिंग नहीं कर रहा हूं यहां पे इसकी, ठीक है, मैं यूज करता हूं तो इसका मैं आपको बता रहा हूं। यहां पे मैं गया मार्जिन कैलकुलेशन में, मैं दोबारा एक बार दिखा देता हूं। यहां पे मैं यूटिलिटीज में ब्रोकरेज कैलकुलेटर, मार्जिन कैलकुलेटर आ रहा था, इसमें मैं गया। यहां पे आपको टॉप पर ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे F and O. F and O का मतलब फ्यूचर एंड ऑप्शंस, उसके आगे इक्विटी फ्यूचर्स, कमोडिटीज, करेंसी। मैं सिंपल इक्विटी अभी आपको दिखाना चाह रहा हूं, मतलब नॉर्मल शेयर खरीदना है। मैंने इक्विटी पे क्लिक किया, ये आ गया। अब आप देखिए यहां पे आपको दिख रहा होगा, ये सबसे पहले कॉलम में लिखा हुआ है स्क्रिप। स्क्रिप का मतलब स्टॉक मार्केट की दुनिया में शेयर को स्क्रिप बोला जाएगा। CNC multiplier, cash and carry, मतलब अगर आप डिलीवरी ट्रेड करना चाहते हो, आज शेयर खरीद के बाद में कभी मर्जी बेचने की अपॉर्चुनिटी चाहते हो, तो देखिए सबके आगे वन एक्स वन एक्स लिखा हुआ है। अगर आप इंट्राडे करना चाहते हो तो एमआईएस मल्टीप्लायर लगेगा, मार्जिन इंट्राडे स्केयर ऑफ लगेगा। और देखिए किसी के आगे फाइव एक्स फाइव एक्स, फिर यहां पे नीचे देखोगे एसीसी के आगे इलेवन एक्स, अकालिया के आगे सिक्सटीन एक्स, उसके बाद ऐसे ही अडानी पोर्ट के आगे फाइव एक्स फाइव एक्स। अब इसमें जैसे मैं आपको दिखाऊं अडानी पोर्ट, जैसे ये है, मैंने यहां पे अडानी पोर्ट के आगे जो सीएनसी है वो वन एक्स है डिलीवरी वाला, और जो एमआईएस है वो फाइव एक्स है। मैंने कैलकुलेट पे क्लिक किया। अब यहां पे कैश अमाउंट वगैरह ऑलरेडी फिल्ड आ रहा है, कैश अवेलेबल एक लाख रुपए लिखा हुआ है, स्टॉक प्राइस सौ रुपए। मेरी जेब में अगर लाख रुपए हो और एक शेयर का प्राइस अडानी पोर्ट का अगर सौ रुपए का हो, तो मेरी औकात, मेरी कैपेबिलिटी कितने शेयर खरीदने की है? सर लाख रुपए जेब में है, एक शेयर सौ रुपए का है, मेरी कैपेबिलिटी सौ शेयर खरीदने की है और हजार शेयर खरीदने की है। तो आप देखिए number of shares that can be bought ये लिखा हुआ है, सीएनसी वन एक्स, इसके नीचे हजार लिखा हुआ है। मतलब अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग खरीदोगे तो हजार शेयर खरीद पाओगे जो कि डिलीवरी ट्रेड पर लगेगा।
लेकिन स्टॉक मार्केट आपकी कैपेबिलिटी को फाइव टाइम्स बढ़ा देगा अगर आप इंट्राडे ट्रेड करते हो। दोबारा रिपीट करता हूं, स्टॉक मार्केट आपकी कैपेबिलिटी को फाइव टाइम्स बढ़ा देगा अगर आप इंट्राडे ट्रेड करते हो, क्योंकि इंट्राडे ट्रेड पर एमआईएस लगेगा, मार्जिन इंट्राडे स्केयर ऑफ, जो कि फाइव एक्स चल रहा था। मतलब मैं अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग हजार शेयर्स खरीद सकता था, इंट्राडे ट्रेड करता हूं, मार्केट मेरे को पांच हजार शेयर्स में सट्टा खिलवा देगी लाख रुपए लगा के ही। सर अब इसको लिवरेज कैसे बोल रहे हो आप? सुनिए, मान लीजिए एक शेयर है जिसका आज प्राइस सौ रुपए है और आज कैश अवेलेबल मेरे पास एक लाख रुपए है, ठीक है। दो सिनेरियोज ले लेते हैं, विद लिवरेज मतलब विद एमआईएस मल्टीप्लायर, या विदाउट लिवरेज मतलब विदाउट एमआईएस। अच्छा, मान लो फ्यूचर में इस शेयर के प्राइस के दो केसेस ले लेते हैं। केस ए जिसमें प्राइस बढ़ रहा है 110, केस बी जिसमें प्राइस कम हो रहा है 95। लॉस प्रॉफिट दोनों केस डिस्कस कर लेते हैं। अगर मैं अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग बात करूं तो क्या होगा? सर पहले तो कितने शेयर्स आज खरीद पाओगे? लाख रुपए जेब में थे, सौ रुपए का एक शेयर है, तो अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग सर आज सौ सॉरी हजार शेयर खरीद पाऊंगा। अच्छा, आज शेयर का प्राइस सौ रुपए है, केस ए डिस्कस कर रहा हूं। आज सर शेयर का प्राइस सौ रुपए है, फ्यूचर में जब बेचने की बारी आएगी तब शेयर का प्राइस 110 हो जाएगा। तो इस शेयर इस प्राइस पे बाय किया हुआ है, इस प्राइस पे सेल करूंगा, तो सर 110 पे सेल होगा। आज सौ रुपए में बाय किया हुआ है, पर शेयर दस रुपए का प्रॉफिट है, और अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग कितने शेयर खरीदे हुए थे? हजार शेयर। कितना प्रॉफिट आ जाएगा केस ए में टोटल? दस हजार रुपए का। अच्छा सर, अगर केस बी हो जाता तो सर बाय किया हुआ है एक शेयर सौ रुपए का, बेचता कितने में? 95 का। तो सर 95 का सेल करूंगा, खरीदा सौ रुपए का हुआ था, पर शेयर पांच रुपए का नुकसान हो गया। नंबर ऑफ शेयर्स थे सर हजार, तो टोटल कितना नुकसान? पांच हजार का लॉस। तो अपनी कैपेबिलिटी के मैं बात करूं, लाख रुपए की मेरी कैपेबिलिटी है जिससे मात्र हजार शेयर्स आ पाएंगे। हजार शेयर्स खरीद के इन्वेस्टमेंट करना इज माय ओन कैपेबिलिटी, और इस अपनी खुद की कैपेबिलिटी में या तो मेरे को दस हजार रुपए का प्रॉफिट हो सकता है इस गिवन एग्जांपल में, या पांच हजार रुपए का लॉस हो सकता है। सर इस शेयर पे एमआईएस चल रहा है मान लो टेन एक्स। मतलब मार्केट जब मेरे को स्टॉक मार्केट इंट्राडे ट्रेड में जब मेरे को शेयर खरीदवाएगी, मेरी खुद की कैपेबिलिटी थी सर हजार शेयर्स खरीदने की, क्योंकि लाख रुपए जेब में थे, सौ रुपए का एक शेयर, लेकिन मार्केट मेरे को इसके टेन टाइम्स शेयर खरीदवाएगी। जेब से मेरे लाख रुपए निकला होगा, मार्केट मेरे को कितने शेयर्स खरीदवा देगी? हजार शेयर्स, सॉरी दस हजार शेयर्स। अब मार्केट ने मेरे को सर दस हजार शेयर्स खरीदवा दिए। अब बात करते हैं केस ए की। सर प्राइस हो गया एक शेयर का एक सौ दस, खरीदा था ये शेयर सौ रुपए के हिसाब से, पर शेयर कितना फायदा? एक सौ दस का बेचूंगा, खरीदा था सौ रुपए का, सर पर शेयर दस रुपए का फायदा हो गया। मल्टीप्लाई बाय स्टॉक मार्केट ने अब मेरे को कितने शेयर्स खरीदवाए थे सर? दस हजार, कितना फायदा हो गया? लाख रुपए का प्रॉफिट हो गया। लेकिन सर अगर हो गया केस बी, तो शेयर खरीदा था सौ रुपए का, अब बेच कितने का पाऊंगा सर? केस बी में प्राइस हो गया था नाइंटी फाइव, सेल कर पाऊंगा, खरीदा था सौ रुपए का तो पर शेयर पांच रुपए का नुकसान हो गया, जबकि मार्केट ने इस केस में मेरे को कितने शेयर खरीदवाए थे? दस हजार, मेरा नुकसान पचास हजार आएगा। अब समझने की कोशिश करिए लिवरेज क्यों कह रहा हूं। आपकी खुद की कैपेबिलिटी थी हजार शेयर्स खरीदने की अपने खुद के लाख रुपए के अकॉर्डिंग। स्टॉक मार्केट में क्योंकि एमआईएस था टेन एक्स का, इसने आपकी कैपेबिलिटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा दिया। आपकी कैपेबिलिटी थी हजार शेयर्स खरीदने की, मार्केट ने आपकी कैपेबिलिटी को दस हजार शेयर्स तक पहुंचा दिया। लेकिन बाहर से लाया गया कंपोनेंट था, बाहर से कहां से सर? स्टॉक ब्रोकर ने आपको टेन एक्स का कंपोनेंट दिया था। दोबारा रिपीट करता हूं, आपकी खुद की कैपेबिलिटी थी हजार शेयर्स खरीदने की, बाहर से एक कंपोनेंट आया, कहां से? स्टॉक ब्रोकर से। कौन सा कंपोनेंट? एमआईएस का कंपोनेंट, टेन एक्स का कंपोनेंट। ये टेन एक्स का कंपोनेंट बाहर से आया जिसने आपकी कैपेबिलिटी को मल्टीपल टाइम्स बढ़ा दिया और आपको हजार की बजाय उसी प्राइस में, उसी लाख रुपए में दस हजार शेयर दिलवा दिए। बढ़ गई कैपेबिलिटी मल्टीपल टाइम्स इसकी वजह से। इसकी आपकी कैपेबिलिटी मल्टीपल टाइम्स बढ़ने की वजह से अगर प्रॉफिट होगा तो वो भी मल्टीपल टाइम्स, क्योंकि अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग तो बस दस हजार रुपए का प्रॉफिट कमा सकते थे, अब कितना प्रॉफिट कमा पाओगे? लाख रुपए का। लेकिन सर अगर इस केस में लॉस होगा तो वो भी मल्टीपल टाइम्स, अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग सिर्फ पांच हजार का लॉस था, अब पचास हजार का लॉस होगा आपको।
समझ आया आपको ये? सो बेसिकली क्या अब मैं इस वन एक्स पे थे इसको मैं लेवरेज का कंपोनेंट बोल सकता हूं? हाँ सर, बिल्कुल बोल सकते हैं। ये सब बाकी चीजें मैंने आपकी नॉलेज के लिए बताई कि इंट्राडे ट्रेड में लगता है, ताकि किसी के मन में ये ना आ जाए कि सर मेरे को तो, मैं तो डिलीवरी ट्रेड कर रहा हूं, मेरे को तो ये मिल नहीं रहा। I hope आपको इनके मतलब समझ आए, क्योंकि डिलीवरी ट्रेड में सीएनसी लगता है, कैश एंड कैरी लगता है, जो कि वन एक्स होता है। समझ आया सर? इस फोर हंड्रेड एक्स का मतलब फिर ये हो गया कि कोई बंदा लाख रुपए लगाएगा तो स्टॉक मार्केट चार करोड़ का सट्टा खिलवाएगी। हाँ सर, बिल्कुल यही मतलब हो गया इसका। समझ आया आपको ये? तो मैंने लिवरेज का कॉन्सेप्ट चैप्टर की शुरुआत करी थी रिस्क एंड लिवरेज की। मैं आपसे लिवरेज का डिटेल्ड में मतलब समझा है, आपके साथ डिस्कस किया है, लेमन एग्जांपल दिया, फिर उसको स्टॉक मार्केट में मर्ज किया। नेक्स्ट क्लास में मैं आपसे ये पूरा डिटेल्ड में आपके साथ बिजनेस में अब लिवरेज कहां पे कैसे लगता है उसका कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे। बस जाते जाते एक छोटा सा कॉन्सेप्ट नोट करते जाइए। कॉन्सेप्ट नंबर वन, इनकम स्टेटमेंट। और ये इनकम स्टेटमेंट देखकर आपको अपने ग्रुप वन के कॉस्टिंग के मार्जिनल कॉस्टिंग की थोड़ी सी याद आ सकती है। पर्टिकुलर्स, यहां पर हमने लिखा अमाउंट। सबसे पहले सेल्स माइनस, बिल्कुल आई होगी यहां पे याद मार्जिनल कॉस्टिंग की, माइनस वेरिएबल कॉस्ट, ये रिजल्टेंट आपके पास आ जाता है कंट्रीब्यूशन। ठीक है जी, इसमें से माइनस करेंगे फिक्स्ड कॉस्ट, ये आपके पास आ जाएगा earning before interest and taxes, प्यार से हम इनको बोल देंगे ईबीआईटी। फिर इसमें माइनस होगा इंटरेस्ट, इंटरेस्ट माइनस करने के बाद आपके पास आएगा अर्निंग्स बिफोर टैक्सेस, इसको प्यार से हम बोल देंगे ईबीटी। माइनस करेंगे यहां से टैक्स, आपके पास आ जाएगा अर्निंग्स आफ्टर टैक्सेस, इसको प्यार से हम बोल देंगे ईएटी, या कई बार इसको लिखा होता है पीएटी, अर्निंग्स आफ्टर टैक्स या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। <clears throat> यहां से फिर माइनस होता है preference dividend. Preference dividend minus करने के बाद आपके पास आता है earnings available for equity share holders, या फिर ऑब्लिक इसको बोला जाता है एक और नाम से maximum permissible dividend. Earnings available for equity share holders oblique maximum permissible. इसको डिवाइड मत समझ लेना, इसके ये दो नाम हैं। माइनस किया जाता है इसमें से, इसके बाद इक्विटी डिविडेंड, और आपके पास आ जाती हैं रिटेन्ड अर्निंग्स। कंप्लीट करिए। <clears throat> चलिए बाकी फिर नेक्स्ट क्लास में। चलिए।